सब आपको क्वेश्चन में मेंशन होता है, अगर नहीं मेंशन है तो आप फेक भी डाल सकते हो। ये बेसिक फॉर्मेट है। लेफ्ट हैंड साइड में आरएसवीपी डाल देना, चाहो तो डॉट के साथ लिख देना, चाहो बिना डॉट के साथ लिख देना। और आरएसवीपी में कुछ टेलीफोन नंबर्स डालने होते हैं और कुछ एड्रेस की डिटेल्स डालनी होती है। इतना आप कर देंगे, ये आपके लिए मोर देन सफिशिएंट होगा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। राइट लो उसको name of the host, standard expression, standard expression में यही लिख करके आओगे, request the pleasure of your company. Then आपका पर्पस पर्पस ऑफ इनविटेशन, फिर उसके बाद आप लिखेंगे name of the honoree, honoree का मतलब किसके लिए है ये, उसके बाद आप डेट डालेंगे और उसके बाद आप क्या डालेंगे, प्लेस डालेंगे। इतना आप अगर कर ले रहे हैं तो आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। समझ में आ गया? ये हो गया कार्ड वाला। नेक्स्ट आपका आता है लेटर वाला। लेटर आपका एकदम लेटर की तरह होता है जिसमें आपके सेंडर एड्रेस आता है, है ना, जिसका मतलब सपोज अगर मैं पार्टी थ्रू कर रही हूं तो मेरा एड्रेस, फिर डेट डालोगे, इट शुड बी कंप्लीट, पूरी होनी चाहिए। जैसे सपोज अगर मैं आज की डेट डालूं तो ट्वेंटी फोर्थ फेब, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी एक्स एक्स डाल सकते हो या ट्वेंटी ट्वेंटी टू भी, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री भी डाल सकते हो, राइट। फिर उसके बाद आएगा आपका रिसीवर्स का एड्रेस। रिसीवर्स एड्रेस बोले तो जो इसको रिसीव करने वाला है, मतलब जिसको आप देने वाले हो, जो भी वीआईपी के लिए आप लिख रहे हो या जो भी स्कूल की प्रिंसिपल के लिए लिख रहे हो या जो भी स्पेशल गेस्ट के लिए लिख रहे हो, उसका एड्रेस डालोगे आप। ये आपको मेंशन होता है जनरली आपके क्वेश्चन पेपर में, अगर नहीं मेंशन है तो आप फेक डाल सकते हो। फिर आपने एक सब्जेक्ट डालना है, सब्जेक्ट डालना है, ठीक है, सब्जेक्ट डालना है। अब सब्जेक्ट क्या है, अब क्या किस किस क्या मतलब इवेंट किस चीज़ को लेकर के है, किस लिए आप उनको बुला रहे हो, क्या आपके आ, कोई एनुअल फंक्शन आपके यहाँ होने वाला है या फिर किसी स्पेशल चीज़ के लिए आप बुला रहे हो, तो जिस भी चीज़ के लिए बुला रहे हो उसको आप सब्जेक्ट में ज़रूर से ज़रूर मेंशन करोगे। फिर आपका सैल्यूटेशन आता है, सर और मैम, इन दोनों में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सब्जेक्ट को पहले लिखिए कि सैल्यूटेशन को पहले लिखिए। आप अगर अपने एडिशनल पेपर का जो मार्किंग स्कीम आया था उसमें जो पूरा फॉर्मेट था, या फिर अगर आप पीछे चले जाते हो, किधर पीछे चले जाते हो अपना सैंपल पेपर में, तो आप देखोगे कि आपको दोनों में से कोई भी पहले लिखो कोई टेंशन नहीं है, है ना। बच्चे बहुत कंफ्यूज होते थे कि पहले क्या लिखे, सब्जेक्ट लिखे कि सैल्यूटेशन लिखे। अभी टेंशन वाली जरूरत ही नहीं है, आप सब्जेक्ट को पहले लिख सकते हो, सैल्यूटेशन को पहले लिख सकते हो, इट जस्ट डिपेंड, दोनों में से कोई भी पहले आ सकता है। फिर आपका बॉडी पार्ट आएगा और फिर कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज आएगा, yours faithfully, yours truly, yours sincerely, and then फिर इसके बाद आप नेम डालोगे। अब आपका जो मेन कोर कंटेंट होगा उसमें आप क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, समवन इज इनवाइटिंग, है ना। तो जो भी इनवाइट कर रहा है, अब याद रखना ये हमेशा थर्ड पर्सन में होती है, आपकी जो लेटर होती है वीआईपी को वो हमेशा थर्ड पर्सन में होती है, है ना। सो आप बोलोगे फला फला पर्सन जो है वो इनवाइट कर रहा है किसको, फला फला पर्सन को, और किस लिए इनवाइट कर रहा है, कोई पर्टिकुलर इवेंट है, और उसके बाद कब इनवाइट कर रहा है, कहाँ इनवाइट कर रहा है, ये सब आपको मेंशन करना है। तो हु, हुम, व्हाट, व्हेन और वेयर, ये जरूर से जरूर मेंशन करना है। लास्ट में आप एक चीज मेंशन कर सकते हो, request the pleasure of your dash presence, है ना, आपकी प्रेजेंस की बहुत ज्यादा जरूरत है, आप अगर आएंगे तो हमें बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। बोलो समझ में आ गया सभी लोगों को? सो ये लेटर फॉर्मेट है, आपको कार्ड और लेटर दोनों समझ में आ गया कि नहीं आ गया, मुझे फटाफट कमेंट सेक्शन में बताओ, फिर इसके बाद मैं इसका रिप्लाई आप लोगों को बता देती हूँ।
बताइए, जल्दी बताइए। यहां तक क्लियर हो गया? हट गया, हट गया, हट गया, बाहर हट गया बेटू। अभी दिख रहा है, समझ में आ गया? जल्दी से, इतना क्लियर हो गया सभी लोगों को? ग्रेट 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 ग्रेट। अब देखो इसका, अब एज इट इज जैसे मैंने लिखा है ना, मैं आप लोगों के लिए बहुत सिंपल सा लिख करके आई हूँ। ये अपनी स्क्रीनशॉट खींच खींच कर रख लो, लास्ट मोमेंट पे चाहो तो रिवाइज कर लेना। कुछ नहीं आता होगा ना, सिर्फ यही छाप दोगे, किसने किसको इनवाइट किया, किस लिए इनवाइट किया, कब इनवाइट किया, कहाँ इनवाइट किया, राइट। और फिर आप लोग ये लिख दो कि आपकी प्रेजेंस अगर होगी तो मुझे बहुत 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 अच्छा लगेगा। इतना आप लोग कर देते हो, मोर देन सफिशिएंट। अब इसी का रिप्लाई देखो, इसी का रिप्लाई देखो। रिप्लाई दो तरीके से किया जाता है, एक तो मैं हूं वीआईपी पर्सनालिटी, मैं खुद रिप्लाई कर रही हूं, या मैं किसी अटेंडी से रिप्लाई करवा रही हूं। तो वो आपको क्वेश्चन में मेंशन होता है कि आपको खुद रिप्लाई करना है या कोई अटेंडी आपका रिप्लाई कर रहा है। अगर आप खुद रिप्लाई करोगे तो आप फर्स्ट पर्सन में जा सकते हो, अगर आपका अटेंडी अप्लाई करेगा तो वो थर्ड पर्सन में लिखेगा, राइट। तो आप देख लेना कि आपके अटेंडी, आपके तरफ से किसी और ने रिप्लाई दिया है या आप खुद रिप्लाई कर रहे हो। अगर आपकी तरफ से कोई और रिप्लाई कर रहा है तो आप इसको थर्ड पर्सन में लिखोगे कि mister X and Mrs X thank कर रहे हैं मिस्टर वाई और मिसेस वाई को फॉर दिस काइंड इनविटेशन, इस काइंड इनविटेशन के लिए। एज इट इज रट लेना। क्या है, क्या ओकेजन है, शादी है, बर्थडे पार्टी है, ठीक है, कोई इनॉग्रेशन है, वो मेंशन करोगे। कब है, टाइम लिख देना, कहाँ है वो मेंशन कर देना। एंड उसके बाद ये लिखना आपको जरूर से जरूर जरूरी है, and has pleasure in accepting it, और उन्हें बहुत खुशी हो रही है इसको एक्सेप्ट करने में। जब जब आप ये चीज बेटू मेंशन करते हो कि आप जिस भी पर्सन की बात कर रहे हो, the person whom you are talking about, जिसको भी आप लिख रहे हो, आप या तो एक्सेप्ट करोगे या तो डिनाई करोगे। कभी कभी क्वेश्चन में दिया गया होता है कि आपको एक्सेप्ट करना है या डिनाई करना है। अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हो तो अपनी कंफर्मेशन को शो करोगे, लेकिन पहले थैंक यू बोलोगे कि आपने, आपने बुलाया मुझे, राइट। और अगर आप डिनाई कर रहे हो तो डिनायल के लिए रीजन दोगे, राइट। सो सिमिलरली आप ये देख लो, ये थर्ड पर्सन है जब आपका कोई अटेंडी दे रहा है, जब आपका कोई अटेंडी दे रहा है तो ये थर्ड पर्सन है, इसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा बेटा। जब आपका अटेंडी दे रहा है तो ये थर्ड पर्सन में है। अब देखो, अब थर्ड पर्सन में दे रहे हो ना, तो looking forward to meet you soon acceptance में लिख रहे हो। यही अगर आपका डिनायल में चला जाता है, है ना, तो आप क्या बोलोगे, आई थैंक. ये कौन कर रहा है, ये मैं खुद कर रही हूँ रिप्लाई, फर्स्ट पर्सन का रिप्लाई जा रहा है। So this is the reply of first person. I thank to Mr. Y and Mrs. Y for this kind invitation to invite me for what? What is the reason? किस लिए इनवाइट किया है, कब इनवाइट किया है, कहाँ इनवाइट किया है। अब रीजन दोगे कि I am really very sorry, मैं नहीं अटेंड कर सकती, मेरी तबीयत खराब है, मेरे को कहीं और जाना है, मेरे को समर वेकेशन मनाना है, मेरे को चाचा के यहाँ जाना है, फूफा के यहाँ जाना है, बुआ के यहाँ जाना है, कहीं तो जाना है, राइट। ठीक है, तो आपने ये जरूर से जरूर मेंशन करना है। बेटा लाइन आपको हर एक जगह पर छोड़नी पड़ेगी। आप सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस डालोगे, एक लाइन छोड़ोगे, आप बीच में डेट डालोगे, एक लाइन छोड़ोगे, उसके बाद आपने डेट के नीचे भी एक लाइन छोड़नी है और फिर रिसीवर्स डालना है। फिर उसके बाद सब्जेक्ट और सैल्यूटेशन जो आपका आएगा उसमें भी आप लाइन छोड़ना, फिर उसके बाद आप पैराग्राफ में जाना। तो एक एक लाइन छोड़ोगे, जितना नीट एंड क्लीन लिखोगे उतना ही अच्छा रहेगा। लिटरेचर भी करवाऊंगी, टेंशन मत लो। अब इसमें हम लोग आ चुके हैं, अब हमें इनफॉर्मल इन्विटेशन के लिए जाना है। इनफॉर्मल इन्विटेशन जनरली आप लोगों को ऐसी जगहों पर देखने के लिए मिलता है जहां पर आपकी छोटी मोटी पार्टी हो रही होती है। आपके घर पे कोई अवसर था, कोई फंक्शन था, दिवाली थी, दशहरा था, आपने अपने दोस्तों को बुला लिया, ठीक है ना, या आपने अपने अड़ोसी पड़ोसी को बुला लिया। सो उसमें आप इनफॉर्मल इन्विटेशन लिखते हो। उसमें आपको क्वेश्चन पेपर में साफ साफ लिखा आएगा राइट दी इनफॉर्मल इन्विटेशन, है ना, या फिर आपको देखकर समझ में आ जाएगा छोटी मोटी पार्टी थ्रू की जा रही है। अब इनफॉर्मल इन्विटेशन भी आपका लेटर में लिखा जाता है, लेकिन याद रखिएगा इनफॉर्मल इन्विटेशन जो होता है उसमें रिसीवर्स एड्रेस नहीं आता और सब्जेक्ट नहीं आता, रिसीवर्स एड्रेस नहीं आता और सब्जेक्ट नहीं आता, रिसीवर्स एड्रेस नहीं आता, सब्जेक्ट नहीं आता। तो आप सेंडर्स एड्रेस लिखोगे, है ना, डेट लिखोगे। इसमें अगर आप ईयर को मेंशन नहीं कर रहे हो तो कोई टेंशन नहीं है, ईयर को आप ओमिट कर सकते हो। फिर आप क्या डालोगे, रिसीवर्स एड्रेस नहीं डालना, सब्जेक्ट नहीं डालना, सैल्यूटेशन में आप डालते हो डियर प्लस नाम, डियर प्लस नाम। अगर आपके पास नाम नहीं है तो आप एक्स वाई जेड भी लिख सकते हो, अगर आपके पास मनगढ़ंत कोई नाम है, फेक नाम, तो वो भी लिख सकते हो, because no personal information is allowed. आपको किसी भी तरह की कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं लिखनी होती है। समझ में आ गई सभी लोगों को? एक बार सेशन को फटाफट से लाइक कर दो ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी कनेक्ट हो जाए, जितने भी बच्चों का पेपर है वो लास्ट मोमेंट पे इसका रिवीजन कर ले। इतने अच्छे से मैं आप लोगों को यहाँ पर एक एक चीज एक्सप्लेन कर रही हूँ ना, सिर्फ इतना जितना बता रही हूँ उतना कर लोगे ना आप लोगों की नैया वार हो जानी है, राइट। इतना जितना मैं बता रही हूँ उतना करके आ जाना। अब देखो इनफॉर्मल इन्विटेशन आया ना, अब यहाँ पर बोल रहे हो आप, अगले को बता रहे हो तुम्हें ये जानकर के बहुत खुशी होगी कि कोई अवसर आ रहा है, उस पर आप एक पार्टी थ्रू करने वाले हो। सो आप क्या बता रहे हो, you will be glad to learn that. ये आप पहली लाइन लिखोगे, है ना, कि व्हाट इज कमिंग या किस क्या होने वाला है, क्या है, कौन सा इवेंट है, और उस पर आप क्या करने वाले हो। You are throwing a party, है ना, आप पार्टी थ्रू कर रहे हो, आप कब कर रहे हो, कहाँ कर रहे हो, ये चीज आपको मेंशन करनी जरूरी है। फाइन। तो अब आपने ये सब चीजें मेंशन कर दी कि आप पार्टी थ्रू कर रहे हो, कब कर रहे हो, कहाँ कर रहे हो, और आपने अगले बंदे को बुलाया है कि आप आओगे तो बहुत खुशी होगी। सो आपने लास्ट में लिख दिया do join and have fun, हमारे पास आकर के आप ज्वाइन करिएगा और मजे करिएगा। और इसमें आप योर्स एफेक्शनेटली वर्ड का यूज करते हो, योर्स एफेक्शनेटली या फिर योर लविंगली, योर्स एफेक्शनेटली या फिर योर लविंगली। अगर आप ये वर्ड यूज कर देते हो ये मोर देन सफिशिएंट है। और लास्ट में आप लिख देंगे एक्स वाई जेड। तो ये हो गया आपका इनफॉर्मल। इनफॉर्मल इन्विटेशन लेटर में जाता है, रिसीवर्स एड्रेस नहीं आता, सब्जेक्ट नहीं आता, इसको याद रखना, ठीक है। इनफॉर्मल में बॉक्स नहीं बनता, सिर्फ कार्ड में बॉक्स बनाते हो, ठीक है। चलो अब हम आते हैं इसके रिप्लाई पे। इसका रिप्लाई भी आप इसी लेटर फॉर्मेट में ही करते हो, सेंडर्स एड्रेस, डेट, फिर आपका रिसीवर्स एड्रेस नहीं आता, आपका सब्जेक्ट नहीं आता, आप डियर जो भी आपके दोस्त का नाम हो सकता है, चिन्नी मिन्नी, जो भी आपने मन में रखना हो, फेक नाम रख सकते हो, एक्स वाई जेड भी लिख सकते हो, है ना। अब आप खुशी जाहिर करोगे, अरे वाह वाह वाह, तुमने मुझे बुलाया, आपने इन्विटेशन दिया, बहुत खुशी हुई मुझे, so I am glad to receive your invitation on the occasion of this.
है ना, इस चीज के लिए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि तुमने मुझे इस ओकेजन पर इनवाइट किया। नाउ अब आप बता रहे हो कोई कि वो इनविटेशन कब के लिए आया है, डे कौन सा है और टाइम कब का है। जो जो क्वेश्चन में आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है ना, उस इन्फॉर्मेशन को आप जरूर से जरूर मेंशन करते हो। अगर आप उस इन्फॉर्मेशन को मेंशन नहीं करोगे तो प्रॉब्लम होगी। तो क्वेश्चन में जो जो दिया गया है वो जरूर से जरूर मेंशन करना बहुत जरूरी है। फिर आप बताओगे कि आपको बहुत खुशी हो रही है बताते हुए कि आप आ रहे हो। So I am very glad to tell you और inform you that I am coming and I am accepting this invitation. और अगर आप नहीं आ पा रहे हो, so I am really sorry for that, that I can not come due to my bad health या फिर due to certain issues, I have some other plan also, ये भी मेंशन कर दोगे। सो जब डिनायल दोगे तब रीजन दोगे। फिर लास्ट में अगर जा रहे हो तो looking to, looking forward to see you soon, तुमसे जल्द ही मिलते हैं। और अगर नहीं जा रहे हो तो अपनी बेस्ट विशेस देकर के छोड़ दोगे, ठीक है ना, all the best for the future, इस तरीके से लिख दोगे। योर्स एफेक्शनेटली एक्स वाई जेड। मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर करके बता दीजिए, इतना अच्छे से समझ में आ गया आप लोगों को। फिर हम लोग आगे बढ़े, फटाफट रिपोर्ट राइटिंग का फॉर्मेट देखेंगे, फटाफट आपका आर्टिकल राइटिंग का फॉर्मेट देखेंगे, जॉब, जॉब एप्लीकेशन देखेंगे, देन इट इज डन। और फिर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों को बता दूँगी। बॉक्स में आता है कार्ड वाला इनविटेशन, बाकी लेटर वाला बॉक्स में नहीं आता। नोटिस बॉक्स में लिखोगे, कार्ड वाला इनविटेशन बॉक्स में लिखोगे, और आपका जो एप्लीकेशन फॉर जॉब है उसका रेज्यूमे लिखोगे, वो बॉक्स में लिखोगे। ठीक है बेटू, चलिए ठीक है, समझ में आ गया ना। No no it's not necessary, ऐसा कुछ आपके, आपका एग्जामिनर नहीं कहता और ना ही आपकी जो मार्किंग स्कीम्स है वो कहती है। आगे बढ़ रहे हैं, अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है अगर आपके एग्जाम में रिपोर्ट राइटिंग आती है तो दो तरीके से आती है, या तो रिपोर्ट आप तैयार कर रहे हो तो मैगजीन के लिए, या तो आप रिपोर्ट तैयार कर रहे होते हो न्यूज़पेपर के लिए। अगर आप मैगजीन के लिए रिपोर्ट तैयार कर रहे हो तो एक हेडिंग लिखोगे, है ना, और उसके नीचे बाय लाइन डालोगे, ठीक है। हेडिंग मतलब एक प्रॉपर हेडिंग होनी चाहिए कि क्या हो रहा है, है ना। सपोज अगर भूकंप आ गया, जैसे टर्की में भूकंप आया, है ना, सो अर्थक्वेक इन टर्की, ऐसे करके आपने डाल दिया। और उसके बाद किसने लिखा, अगर आपको नाम नहीं दिया गया है तो आप एक फेक नाम डाल सकते हो। अगर नाम के साथ साथ आपको डेजिग्नेशन मेंशन करी गई है क्वेश्चन में तो डाल देना। अब आप पूरा इवेंट सुनाओगे और ये पूरी रिपोर्ट राइटिंग आपकी पास्ट में रहेगी। पूरी रिपोर्ट राइटिंग को आप पास्ट में लिखोगे, तीन पैराग्राफ में इसको मेंशन करोगे। एक ओपनिंग पैराग्राफ होगा आपका, एक आपका अकाउंट ऑफ द इवेंट होगा और एक कंक्लूजन होगा। तो शुरुआत कहाँ से हुई, है ना, तो इस पर्टिकुलर दिन को भूकंप आया कहाँ, टर्की में, है ना। और क-, कैसे शुरू हुआ, है ना, पहले तो एकदम एवरीथिंग वाज वेरी, अ, शांत, सब कुछ बहुत शांत था। फिर अचानक से लोगों को हल्के हल्के झटके महसूस होने लगा कि कुछ हो रहा है, बहुत सारे घरों में ऐसा हुआ। फिर उसके बाद दो तीन, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक ऐसा झटका आया, फिर कैसे कैसे चीजें डिस्ट्रॉय होने लगी, ये सारी चीजें आपने मेंशन करनी है। तो पहले आप ओपन करोगे क्या हुआ, कहाँ हुआ, कब हुआ, फिर उसके बाद आप बताओगे उसमें क्या क्या हुआ, चीजें टूट रही थी, बिल्डिंगें गिर रही थी, लोग मर रहे थे, है ना, ये सब चीजें मेंशन करोगे। और एक दो अगर अपने आप से मिर्च मसाला लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हो। फिर कंक्लूजन लिखोगे कि इन सारे जो भी टर्की, अ, के लोग थे, भूकंप आने के बाद इनको कैसे रेस्क्यू किया गया या उनके लिए किस तरह का वर्क चल रहा है। ये तो हो गई आपकी मैगजीन की रिपोर्ट। अब यही अगर न्यूज़पेपर के लिए आ जाती है तो न्यूज़पेपर में हेडलाइन डालते हो, हेडलाइन डालते हो, है ना, हेडलाइन डालते हो और हेडलाइन में आप एक प्रॉपर एकदम ताजा खबर टाइप की बनाते हो, earthquake jerks Turkey is out of control, ऐसे लिख सकते हो। नाउ बाय लाइन लिखोगे और यहाँ पर न्यूज़पेपर रिपोर्ट में ये नेसेसरी होता है, आपका क्वेश्चन में मेंशन हो या नहीं मेंशन हो, आपको बाय लाइन लिखनी होती है डेजिग्नेशन के साथ, इंपॉर्टेंट है डेजिग्नेशन के साथ आप बाय लाइन लिखोगे। फिर आपका, आप जब लिखने चलोगे इसका ओपनिंग पैराग्राफ तो डेट ऑफ प्लेस जरूर मेंशन करोगे, कब का इवेंट है और कहाँ का इवेंट है, ये चीज कहाँ हो रही है और कब हो रही है, ये दोनों चीज आपको मेंशन करनी जरूरी है। अगर आप मेंशन करेंगे तो बहुत बढ़िया। फिर आप ओपनिंग पैराग्राफ शुरू करेंगे कि किस चीज के बारे में आप बता रहे हो, डेट और टाइम आपने लिख दिया, फिर क्या हुआ, जैसे कहीं एक्सीडेंट हो गया तो अनदर एक्सीडेंट हैपेंड, है ना, या फिर आपने बोला कि एक और जगह, जैसे अभी तजाकिस्तान में भूकंप के झटके महसूस हुए, so another jerk but in Tajikistan apart from Turkey, इस तरीके से आप मेंशन कर दोगे। फिर उसके बाद आपने पूरा मेंशन कर दिया तजाकिस्तान में भूकंप आया है ना, और कब आया कैसे आया, ये सब आप मेंशन कर रहे हो, स्टार्टिंग कहाँ से हुई। फिर उसके बाद आप डिटेल में चले जाओगे एक एक चीज एक्सप्लेन करने के लिए। देन आप कंक्लूजन लिखोगे कि उसके बाद किस तरह का वर्क उन लोग के लिए किया जा रहा है और किस तरीके से अवेयरनेस क्रिएट करी जा रही है, ये सारी चीजें। सो मैगजीन और रिपोर्ट में बस इतना ही डिफरेंस होता है कि बाय लाइन डेजिग्नेशन के साथ कंपलसरी हो जाता है आपका न्यूज़पेपर में, हेड हेडिंग की जगह पे हेडलाइन आ जाती है आपकी, और साथ ही साथ में आपका डेट और प्लेस लिखना मैंडेटरी हो जाता है। I hope this is quite clear to everybody, right. Important question भी हम लोग करवाएंगे, फटाफट एक बार जल्दी से देख लेते हैं। अब सेम आपका आर्टिकल राइटिंग का फॉर्मेट क्या है, आर्टिकल राइटिंग में आपको एक टाइटल देना होता है, राइटर का नेम लिखते हो आप, बायलाइन लिखते हो, बायलाइन जरूरी होता है मेंशन करना, और फिर आप अपने पैराग्राफ्स को लिखना शुरू कर देते हो। आप एक ओपनिंग पैराग्राफ लिखते हो किस चीज के बारे में आप ये आर्टिकल लिख रहे हो, है ना, ओपनिंग पैराग्राफ होता है। उसके बाद आपका एक मिड पैराग्राफ होता है और एक बार उसका पैराग्राफ में क्या होता है, कंक्लूजन होता है। सो यू कंक्लूड इट, है ना। तो ओपनिंग में क्या लिखोगे, इंट्रो दोगे आपकी इवेंट, मतलब जो भी चीज है, जिस भी चीज के बारे में आप लिख रहे हो वो क्या चीज है। सपोज आप ट्रिपल तलाक के बारे में लिख रहे हो तो आप ट्रिपल ट्रिपल तलाक को एक्सप्लेन करोगे। फिर यहाँ पे मिड में क्या लिखोगे, how do you come to know about this, आपको कैसे पता चला ट्रिपल तलाक के बारे में। फिर आप कंक्लूड करोगे कि आजकल किस तरह के नॉर्म्स हैं जो ट्रिपल तलाक के लिए हो रहे हैं। सो ये आपका इंट्रो होता है, ये मिड पार्ट में आप उसकी डिटेल देते हो, है ना, जो भी चीज आप बता रहे होते हो उसकी डिटेल देते हो, और कंक्लूजन में आप सजेशन दे सकते हो, आइडियाज दे सकते हो, कंक्लूड कर सकते हो। तो ये हो गया आपका आर्टिकल राइटिंग। फिर आता है आपका एप्लीकेशन फॉर जॉब और फिर आता है आपका letter to editor. Application for job आपके दो पार्ट्स में लिखा जाता है, कवर लेटर प्लस आपका सीवी। कवर लेटर एकदम आपका जैसे होता है ना, लेटर लिखते हो ना आप, लिखते हो सेंडर्स एड्रेस, फिर एक लाइन छोड़ते हो, फिर लिखते हो डेट, फिर लिखते हो रिसीवर्स एड्रेस, फिर लाइन छोड़ते हो सब्जेक्ट सैल्यूटेशन डालते हो, फिर बॉडी डालते हो, फिर कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज डालते हो, नेम लिखते हो। सो सेंडर्स एड्रेस में अपना एड्रेस डालोगे, नहीं दिया गया है तो फेक डाल दोगे। डेट में एग्जैक्ट डेट आपको मेंशन करनी होती है, जो भी है कंप्लीट मेंशन करना, रिसीवर जिसको भेज रहे हो, राइट। उसके बाद आपने जो भी सब्जेक्ट डालना है वो इस तरीके से होना चाहिए, application for the post of, application for the post of, manager के लिए पोस्ट निकली है, ठीक है, ट्यूटर के लिए पोस्ट निकली है, किस चीज के लिए पोस्ट निकली है उसके लिए अप्लाई कर रहे हो। अब बॉडी में जब आओगे तो बॉडी को इस तरीके से लिखोगे, ये लाइंस रट लेना। इन रिस्पॉन्स, सबसे पहले आप बोलोगे आपको ये इंफॉर्मेशन कहाँ से मिली कि जॉब की एडवर्टीजमेंट आई हुई है, उस सोर्स का नाम लिखोगे, कौन से न्यूज़पेपर से मिली, कब मिली, है ना, ये भी मेंशन करना है। सो, कौन से सोर्स से आपको इन्फॉर्मेशन मिली है, जैसे किसी न्यूज़पेपर, किसी न्यूज़पेपर का नाम लिख देना, अगर क्वेश्चन में न्यूज़पेपर का नाम है तो उसे मेंशन कर देना, नहीं है तो भी इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको करना जरूरी है। आगे देखो, आगे देखो कहना है, आगे ये वाला लाइन लिखनी है, सेकंड वाली लाइन, उसमें आप बताओगे कि आप क्या करना चाहते हो। सो, यहाँ पर जब आपने बोल दिया कि मैं किसी चीज के रिस्पॉन्स में लिख रहा हूँ, तो in response to your advertisement, जो कि सोर्स है आपका द हिंदू, जो कि आपने इस डेट पर देखा था, ठीक है ना, उस डेट पे आपने देखा था। अब ये डेट कौन सी होनी चाहिए, जो आपने लेटर में डेट डाली है उससे पहले वाली होनी चाहिए। I wish to apply for the post of faculty, for the post of manager, for the post of some other purpose, है ना, कोई भी आपका जो भी हो सकता है पोस्ट, उसके लिए डाल रहे हो। अब ये लाइन आप जरूर लिखना। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि जो भी चीजें आपने मुझे मेंशन करी, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है ना, तो बस आप इतना लिख दो, I would like to bring you into notice, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जो भी आपने अफोर मेंशन क्वालिटीज दी गई हैं वो सब मेरे अंदर है। So I would like to bring you into notice that I possess all the aforementioned qualities required for the job. अगर आपको कुछ नहीं आ रहा है तो आप ये लिख दो। अगर आपको समझ में आ रहा है कि जो जो आपको दी गई हैं क्वालिटीज आपके क्वेश्चन पेपर में है, तो आप उनको कॉपी कर लेना कि मेरे अंदर ये भी है, ये भी है, ये भी है, है ना। और फिर आप यहाँ पर ये भी मेंशन करोगे कि आप अपना बायोडेटा या सीवी भी लगा रहे हो। सो आप लिखोगे I am enclosing a copy of my biodata for your personal kind, है ना, एंड कंसिडरेशन। तो उसके बाद आपने ये सेकंड पैराग्राफ कंप्लीट कर दिया। तीसरे पैराग्राफ में आप लिखोगे मैं इंटरव्यू के लिए भी अवेलेबल हूँ, आप जब भी मुझे बुलाएं, बुलाएंगे और अगर आप मुझे एक अपॉर्चुनिटी देते हैं तो मैं आपके लिए बहुत अच्छे से काम करूंगा। ये तीन पैराग्राफ में आपका खत्म। पहले में आपने सोर्स मेंशन कर दिया और आप किस लिए अप्लाई कर रहे हो ये मेंशन कर दिया। दूसरे में आपने ये मेंशन कर दिया कि आपके अंदर सारी क्वालिटीज हैं, आपको ही क्यों लिया जाए, ठीक है ना। और साथ में ये भी बता दिया कि आपने सीवी दिया हुआ है। और फिर उसके बाद आपने जब एंड किया तो आपने ये बता दिया कि मैं अवेलेबल हूँ इंटरव्यू के लिए और मैं, मेरे को अगर एक मौका मिलेगा तो मैं जरूर से जरूर करूंगा। फाइन। सो ये हो गया आपका cover letter. Same as it is आपका कवर लेटर रहेगा, बस बॉडी पार्ट चेंज होता है, बॉडी पार्ट चेंज होता है, चेंज हो जाता है। फिर इसके बाद आपका आता है बायोडेटा। इसको आप बॉक्स में लिखोगे, biodata will be in box. आप सबसे पहले नाम डालोगे, पापा का नाम डालोगे, डेट ऑफ बर्थ डालोगे, एड्रेस डालोगे, एज डालोगे, कॉन्टैक्ट नंबर फेक, जैसे मैंने डाल दिया nine five six four three X X X X X, ये मेंशन कर दो आप ही। फेक ईमेल आईडी भी डाल सकते हो। नेशनैलिटी क्या है, मैरिटल स्टेटस क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। और क्वालिफिकेशन आपकी जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है उसको सबसे पहले लिखोगे। कौन से बोर्ड में आपने, कौन से बोर्ड से किया, इंस्टीट्यूशन का नाम क्या था, कब पास किया, परसेंटेज क्या है। तो सपोज आपने पहले ट्वेल्थ किया था, है ना, तो पहले टेंथ किया था फिर ट्वेल्थ किया था, तो आपने ट्वेल्थ बाद में किया, तो जो रिसेंट वाली है वो सबसे पहले डालोगे। फिर इसी के बाद अपना एक्सपीरियंस मेंशन करना जरूरी होता है। नाम, पापा का नाम, date of birth, address, contact number, email ID, और आपका क्वालिफिकेशन और साथ ही साथ में आपका एक्सपीरियंस जरूरी होता है। एक्सपीरियंस नहीं लिख रहे हो तो प्रॉब्लम होगी, तो एक्सपीरियंस आप वही डालोगे जिस चीज के लिए पोस्ट निकली है, तो आपकी जो रिज्यूमे होता है उसमें चार चाँद लग जाते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ पर ये, ये मैंडेटरी नहीं है, अगर आप अपने अचीवमेंट्स और लैंग्वेज नोन लिखना चाहते हो आप लिख सकते हो। वैसे लैंग्वेज डाल दोगे तो बहुत ही अच्छी बात है, हिंदी आती है, इंग्लिश आती है और भी कुछ आती है तो बता दो। फिर उसके बाद बहुत ज्यादा जरूरी होता है ये वाला पार्ट, रेफरेंसेस डालना। ये तो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है, वीकनेस डालना हो तो डाल दो, हॉबीज डालना है तो डाल दो, रेफरेंसेस जरूरी है। पिछली जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते थे उसमें कोई दो बंदे का नाम आप डाल देना, ठीक है ना, कोई दो बंदे, टू, टू पर्सन, फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन, और वो जो फर्स्ट और सेकंड पर्सन है ना वो क्या करता है, उसकी डेजिग्नेशन क्या है, डेजिग्नेशन मेंशन कर देना, बहुत अच्छा होगा अगर आप उनका नाम भी मेंशन कर देते हो। सो फर्स्ट और सेकंड पर्सन का नाम और डेजिग्नेशन जरूर से जरूर मेंशन कर देना। ये हो गया आपका एप्लीकेशन फॉर जॉब, समझ में आ गया ना। तो ये हो गया आपका एप्लीकेशन फॉर जॉब, आपके कवर लेटर और बायोडेटा सीवी के साथ। अब आता है लेटर टू एडिटर। आप देखो ये एडिशनल पेपर की कटिंग है, ठीक है ना, जो मार्किंग स्कीम आई थी उसकी कटिंग है। लेटर टू एडिटर किस तरीके से लिखना है, देखो सेंडर्स एड्रेस आता है, आपके लेटर का फॉर्मेट ही यही है, सेंडर्स एड्रेस आता है, एक लाइन छोड़ी जाती है, डेट लिखी जाती है कंप्लीट, फिर एक लाइन छोड़ी जाती है, फिर एड्रेस ऑफ एड्रेस या रिसीवर्स एड्रेस बोलते हो डालते हो, फिर एक लाइन छोड़ते हो, सब्जेक्ट और सैल्यूटेशन डालते हो। सब्जेक्ट आप डालोगे जो भी मतलब मुद्दा है उसके ऊपर, किस चीज के ऊपर आप लिख रहे हो, कोई आपने कोई चीज पढ़ी उस पर आपके क्या थॉट्स हैं आप वो भी मेंशन कर सकते हो, या आपके एरिया में कुछ आपको सही नहीं लग रहा वो भी मेंशन कर सकते हो, फाइन। फिर आप देखो यहाँ पर सैल्यूटेशन डाल दिया, सब्जेक्ट डाल दिया, या देखो यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन दिया है सब्जेक्ट पहले सैल्यूटेशन बाद में, सैल्यूटेशन पहले सब्जेक्ट बाद में मेंशन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर उसके बाद आपने बॉडी लिखनी होती है, बॉडी कैसे लिखनी है वो मैं आपको बता दूँगी। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करना होता है। लेटर टू एडिटर के लिए इन्होंने स्पेशली बोला है कि आप योर सिंसियरली का इस्तेमाल ना करके योर्स ट्रूली का इस्तेमाल करें। अगर लेटर टू एडिटर आएगा, है ना, बिजनेस लेटर नहीं आ रहा, लेटर टू एडिटर आ रहा है, तो आप योर कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में योर्स ट्रूली लिखेंगे, ये जरूरी है, मैंडेटरी है, इन्होंने क्लियरली आपको मेंशन किया हुआ है, योर्स ट्रूली मेंशन करेंगे। आप देखिए, आप बिल्कुल as it is format, senders address, date, receivers address, subject, salutation, फिर बॉडी। बॉडी आपकी तीन पार्ट में रहती है। सबसे पहले आप ये लाइन यूज करोगे, through the column of your esteemed newspaper, through the column of your esteemed newspaper I would like to present my concern. मैं अपनी कंसर्न प्रेजेंट करने वाला हूं, जो भी टॉपिक दिया गया होगा उसके ऊपर, है ना, वो टॉपिक क्या है उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करोगे, इंट्रो दोगे आप। फिर उस टॉपिक के बारे में आपको कुछ अगर एक्स्ट्रा डिटेल दिखी गई है तो अपने ओपिनियन, अपने थॉट्स के साथ आप उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करोगे, एलैबोरेट करोगे। फिर आपके दिमाग में अगर कोई सोल्यूशन है, सजेशन है, या आप उसको कंक्लूड करना चाहते हो, वो आप लास्ट में लिखोगे। हमेशा याद रखना, जब भी आप बॉडी पार्ट लिख रहे हो, आप उसको चाहे कवर लेटर का बॉडी पार्ट लिख रहे हो या फिर एप्लीकेशन फॉर जॉब का बॉडी पार्ट लिख रहे हो आप, ठीक है ना, या फिर आप लेटर टू एडिटर का बॉडी पार्ट लिख रहे हो, उसको तीन पार्ट्स में जरूर से जरूर कंप्लीट करना नेसेसरी होता है। फिर आपने कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करना है, याद रखिएगा योर्स ट्रूली डालना है, ठीक है ना, योर्स ट्रूली।
योर्स ट्रूली डालने के बाद आप नीचे नाम जरूर से जरूर मेंशन करेंगे, योर्स ट्रूली, ठीक है, और नाम, और साथ में डेजिग्नेशन मेंशन करना हो तो कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बताइए इतना क्लियर हो गया? फिर हम लोग चलते हैं हमारे लिटरेचर वाले पार्ट पर। फटाफट बताइए, मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें प्रैक्टिस करवा दूंगी, फटाफट बताओ। यहां तक क्लियर है? Is this much clear to everybody? यहां तक समझ में आ गया सभी लोगों को? याद रहेगा आपको? इसका आप लोगों को जो PDF है वो आपकी जो टेलीग्राम चैनल है उस पर मिल जाएगा, इसको जरूर से जरूर देख लीजिएगा, बहुत ज्यादा जरूरी है आप लोगों के लिए। सेशन को लाइक कर दे ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी हमारे साथ यहाँ पर कनेक्ट हो जाए। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो जो भी क्लासेस आप लोगे वो सब आपकी यहाँ पर करवाई जाएंगी। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देते हो तो आपको रेगुलर बेसिस पे क्लासेस मिलती रहेंगी। ओके, शाबाश। चलिए अब हम आते हैं हमारे लिटरेचर पार्ट पे, और लिटरेचर पार्ट पे हम सबसे पहले शुरू करेंगे आपका लास्ट लेसन। तो लास्ट लेसन का आपको मेन थीम पता होना चाहिए, ठीक है। लास्ट लेसन की पूरी स्टोरी तो आप लोग को पता है, नंबर ऑफ टाइम आप पढ़ चुके हो। एम हैमल और फ्रांस के बारे में है। एम हैमल का आज लास्ट डे है तो वो अपना लास्ट लेसन पढ़ा रहे हैं, लेकिन वो यहाँ पर लोगों को ये रियलाइज करवा रहे हैं कि उन्होंने अपनी लैंग्वेज की केयर नहीं करी, इसी वजह से कोई और कंट्री आकर के उनके ऊपर कब्जा कर रही है और उनके ऊपर रूल कर रही है। अगर उन्होंने अपनी लैंग्वेज सीखी होती तो कभी भी उनको इस सिचुएशन का सामना नहीं करना पड़ता, राइट। सो यहाँ पे लिखा हुआ है द लास्ट लेसन। अब थीम क्या है? अगर आपको थीम आ जाए तो मेजर थीम पर क्वेश्चन आता है। लास्ट लेसन क्या हाईलाइट करता है, what is the theme of last lesson? तो आप बताएंगे this is one of the story which reflects the importance of one's language and why it is crucial to safeguard it. किसी एक लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस क्या है और उसको सेफगार्ड करना कितना ज्यादा जरूरी है, लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस क्या है और उसे सेव करना क्यों जरूरी है, ये मेंशन किया जाता है। बहुत ज्यादा जरूरी है, ये थीम आपको याद रखना है, इसी पे बेस ये लिखा गया है। अब अगर आप कैरेक्टर्स की बात करते हो तो कैरेक्टर्स यहाँ पे कौन कौन है? फ्रांस है। फ्रांस कौन है? फ्रांस एक स्कूल गोइंग बॉय है, ठीक है ना। वो पढ़ने में थोड़ा सा आ, थोड़ा सा आपको इग्नोरेंट टाइप का लगेगा, लेकिन खेल कूद में वो बहुत ही ज्यादा एनर्जेटिक रहता है, उसे खेलना कूदना बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। लेकिन फ्रांस को यहाँ पर इमोशनल दिखाया गया है अपने फ्रेंच टीचर के आखिरी दिन स्कूल के होने की वजह से, और जब उसे ये पता चलता है कि वो फ्रेंच लैंग्वेज को अब नहीं पढ़ पाएगा तो उसके अंदर अचानक से इमोशंस जाग जाते हैं कि कितना जरूरी है उसके लिए फ्रेंच लैंग्वेज को पढ़ना और उसे सेव करना, राइट। तो अचानक से उसे सारे चैप्टर समझ में आने लगते हैं, सारी चीजें समझ में आने लगती हैं और वो रियलाइज करता है कि उसने अभी तक जो भी किया वो गलत था, उसे अपनी लैंग्वेज को सीखना चाहिए था, है ना। तो वो बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दे रहा है किसको, एम हैमल को लास्ट डे पर, और साथ ही साथ में अपनी लैंग्वेज को भी। दूसरे हैं एम हैमल। एम हैमल फ्रेंच टीचर है, है ना। फ्रांस के एल्सास और लॉरेन में जो दो डिस्ट्रिक्ट है वहां पर ये क्या करते हैं, उसके स्कूल्स में पढ़ाते हैं, ठीक है, फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाते हैं और ये 40 साल से वहां पर पढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ में 40 साल से वहां पे पढ़ाने के साथ साथ इन्होंने एक और चीज बहुत अच्छी की है कि इन्होंने लोगों को पढ़ाने की बहुत कोशिश करी, बट ये अपने आप को जिम्मेदार कहते हैं, कहीं ना कहीं गलत कहते हैं कि मैंने एक्चुअली में थोड़ा बहुत गलत ये किया कि मैं जिस टाइम पे बच्चे पढ़ने मेरे पास आते थे मैं उनको गार्डनिंग के लिए भेज देता था। तो ये भी लास्ट डे पर आपको सैड दिखाई देंगे। वैसे तो ये स्ट्रिक्ट है, लेकिन अपने स्कूल के लास्ट डे पर ये कैसे दिखाई दे रहे हैं, बहुत ही इमोशनल, है ना। और ये बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ही पेट्रियाटिक टाइप की पर्सनालिटी बताए गए हैं, और इनके मन में अपने देश के लिए इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट है कि वो लोगों को वैल्यू सिखा रहे हैं कि देखो मैं तो जा रहा हूँ, लेकिन तुम अपनी लैंग्वेज को सेफगार्ड करके ज़रूर से ज़रूर रखना, तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि तुम अपनी लैंग्वेज को सेफगार्ड करके रखो। अच्छा, एम हैमिल क्या पहने हुए थे स्कूल के लास्ट डे, ये पूछा जाता है। तो ग्रीन कलर का उन्होंने कोट पहना हुआ था, है ना, ग्रीन कलर का कोट पहना था, फ्रिल शर्ट पहनी हुई थी, सिल्क की कैप थी ब्लैक कलर की, और सब कुछ एम्ब्रॉयडेड था। तो ये था उन्होंने जो पहना हुआ था। और वहां पर और कौन कौन आया था, तो ओल्ड विलेजर्स आए हुए थे, जिसमें से ओल्ड हॉसर आया था, ओल्ड मेयर आया था और ओल्ड पोस्टमैन भी था। ये सब लोग क्यों आए थे? रिस्पेक्ट पे करने के लिए एम हैमिल को कि उन्होंने इतना टाइम दिया हमारे स्कूल को, और दूसरा रिस्पेक्ट शो करने के लिए अपनी लैंग्वेज को कि जिसको उन्होंने आज तक नहीं सीखा, इग्नोरेंट रहे वो, लेकिन आज वो लोग बहुत ध्यान से आकर के पढ़ रहे हैं क्योंकि वो रिस्पेक्ट पे करना चाहते हैं, है ना। और ये लेसन हमें यही दिखाता है कि देखो जब वो बोलते हैं ना, जब टाइम निकल जाता है तब आप उसकी कद्र करते हो, तो वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो सकता है, ठीक है। चलो, सो कैरेक्टर्स पता चल गए, है ना। और पैरेट भी है वहां पर जो छत के ऊपर, मतलब ऐसे ही थोड़ा सा अकॉर्डिंग टू जो चैप्टर में ऑथर है उनके हिसाब से बताया गया कि वो भी पढ़ने के लिए आया था, जिस तरह की वो आवाज़ें कर रहा था। सो ये एक इमेजिनेशन है ऑथर की जो उन्होंने मेंशन करी है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब दो क्वेश्चन जो इससे इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोगों को यहाँ पर बता रही हूँ, फटाफट आंसर करना। What were the things being taken for granted by the people of Alsace? जो एल्सास के लोग हैं वो लोग किस चीज़ को फॉर ग्रांटेड लेते हैं? टीचर, स्कूल के टीचर्स को, स्कूल को और टाइम को, पीपल अराउंड, या फिर मनी और पावर को। सो, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको एल्सास के जो टीचर्स हैं उन्होंने एकदम फॉर ग्रांटेड लिया है? स्कूल के टीचर, टाइम एंड स्कूल, या फिर पीपल अराउंड, या फिर मनी? बताइए, जल्दी बताइए। हाँ sorry, pigeon, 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 इसको पिजन कर लेना, पिजन, पिजन भी पढ़ने के लिए आए हुए हैं, and this is just the thought of author, ठीक है। बताइए, जल्दी से बताइए फटाफट, किसको फॉर ग्रांटेड लिया हुआ है इन्होंने? हाँ वेरी गुड, ठीक है, हाँ जल्दी से कंप्लीट करवा दूंगी, आप टेंशन मत लो बेटा, आपका सात बजे तक मैं पूरा कंप्लीट करवा दूंगी, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नहीं, मनी को फॉर ग्रांटेड नहीं लिया उन्होंने। हाँ, एक तो उन्होंने समय की कदर नहीं करी और दूसरी उन्होंने अपने स्कूल की भी कदर नहीं करी, है ना। तो बहुत सारे टीचर्स को तो मेंशन नहीं किया, लेकिन स्कूल जाना उन्होंने कभी वैल्यू नहीं किया, मेंशन किया गया। What does the last lesson symbolize? Last lesson का सिंबल क्या है? Loss, loss of freedom, loss of language या loss of language and freedom. तो यहाँ पर जो लेसन है ये क्या सिंबलाइज करता है? दो चीजें, लैंग्वेज भी इनसे इनसे दूर हो रही है और उनका फ्रीडम भी चला जा रहा है। क्यों? क्योंकि जर्मनी ने आकर के यहाँ पर कब्जा कर लिया है। सो इसका आंसर है आपका डी, और इसका मेजर आंसर आप क्या देंगे? बी। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है।
सेकंड चैप्टर है आपका अनीस जंग। अनीस जंग ने यहाँ पर दो बच्चों की कहानी लिखी हुई है, एक है मुकेश और दूसरा है रैग पिकर। दोनों ही गरीब हैं। सो दोनों की गरीबी भरी लाइफ में किस तरह की मिजरीज, किस तरह की एडवर्सिटीज का सामना ये लोग करते हैं, वो यहाँ पर इन्होंने बताने की कोशिश करी है। सो, अ, अनीस जंग ने यहाँ पर दो गरीब और एम्पावरिश चिल्ड्रन की, अ, स्टोरी को हाईलाइट किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि इन्होंने अपना बचपना खो दिया है, they have lost their childhood and they are living the life of pain, oppression and sufferings, right. They don't have any kind of education और इनका कोई फ्यूचर भी नहीं है। So this is the theme of lost spring. अब आते हैं, देखो लॉस्ट स्प्रिंग का थीम आपसे पूछा जाता है, what do you mean by the word lost spring, है ना, how this, uh, story is, uh, talking about the lost spring. तो ये सारी चीजों में आपको ये लिखना पड़ेगा कि यहाँ पे लॉस्ट स्प्रिंग का मतलब है लॉस्ट ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड, और वो बचपना किसका खोया है, उन, उन बच्चों का जो कि गरीबी में जीते हैं, एम्पावरिश कंडीशन में जीते हैं, राइट। अब आगे देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर। यहाँ पे फिर लिखा हुआ है, एक, एक तो लड़का है साहिब, इसका पूरा नाम है साहिब आलम, इसका, अ, नाम का मतलब है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, ठीक है। ये कूड़ा बिनता है, ये कहाँ से आया है, बांग्लादेश से आया है, अभी कहाँ रह रहा है, सीमापुरी में, जो कि दिल्ली का आउटस्कर्ट है, राइट। और ये रैक पिकिंग करता है, बाद में ये क्या करना शुरू कर देता है, ये टी स्टॉल में काम करना शुरू कर देता है, है ना। पहले, पहले ये अपना ओन फ्रीडम की जिंदगी जी रहा था, इसके पास अपना जो भी बैग होता था वो इसका खुद का था, वो इतना भारी नहीं था, लेकिन अब ये किसी के अंडर काम करता है, तो बचपना तो खो गया ना, बचपन से ही इसने काम करना शुरू कर दिया। पहले जब ये काम करता था तो ये अपने लिए काम करता था, तब ये खुश था फिर भी, लेकिन अब तो ये पूरी तरीके से बन गया है, भले ही इसे आठ सौ रुपये मिलते हैं, लेकिन ये बंधुआ मजदूर हो चुका है और ये खुश नहीं है। वो कैनिस्टर लेकर के, कैनिस्टर उसे ज्यादा भारी लगता है वो रैक पिकिंग के बैग से। तो यहाँ पर ऑथर यही बताना चाहती है कि क्या हुआ इस बच्चे की जिंदगी का, क्या हुआ, एक खाई से निकल करके दूसरी खाई में पहुंच गया। बस पहली वाली जो खाई थी वो ज्यादा बेटर थी और दूसरी वाली खाई उससे भी ज्यादा खराब है। मुकेश भी यहाँ पर एक और कैरेक्टर बताया गया है, मुकेश फिरोजाबाद का रहने वाला है। मिको-, मुकेश की सारी फैमिली वाले जो हैं वो बैंगल मेकिंग, अ, इंडस्ट्री में काम करते हैं। फिरोजाबाद का दूसरा नाम है ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री। और, अ, जो मुकेश है वो अपने घर वालों से अलग सोचता है, वो ये नहीं सोचता कि मेरी किस्मत में चूड़ियां बनाना है, उसका सपना है मोटर मैकेनिक बनने का। और उसका डेडिकेशन कैसे दिखता है, उसके घर से गैरेज बहुत ज्यादा दूर है, उसके बावजूद भी वो गैरेज जाता है और जाकर के काम सीखता है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारी चीजें, अगर आपको दोनों के कैरेक्टर्स बताने होंगे तो वो भी आप हाईलाइट कर सकते हो, है ना। और अगर आपको ये भी बताना होगा कि मुकेश कैसे डेडिकेशन शो करता है वो भी आप बता सकते हो, है ना। और आप ये भी बता सकते हो कि साहिब आलम अपना खुद का मास्टर क्यों नहीं रहा, इसका भी रीजन है आपके पास, क्योंकि वो चाय स्टॉल, अ, मतलब टी स्टॉल में काम करने लगा था। अनीस जंग के बारे में भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, जो कि राइटर ऑफ द स्टोरी भी है, नरेटर ऑफ द स्टोरी भी है, उन्होंने ही हाईलाइट किए हैं इन दोनों के, अ, जो दुख हैं, पेन है, सफरिंग्स है उसको, right. I hope this is quite clear to everybody. Now अब क्वेश्चंस पे आते हैं इसके, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, why is author calling garbage as gold in the story? जो ऑथर है वो गार्बेज को गोल्ड क्यों कह रही है? क्योंकि उसमें ज्वेल मिलते हैं, जेम्स मिलते हैं, गोल्ड मिलता है, या फिर, uh, because of its encashment value.
तो यहाँ पर जो गोल्ड है उसका यूज उन्होंने क्यों किया है? उसमें ज्वेलरी नहीं मिलती, ना ही जेम्स मिलते हैं और ना ही गोल्ड मिलता है, है ना। उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें मिल जाती हैं जो बहुत ही वैल्यूएबल हैं, हमारे लिए वैल्यूएबल ना हो, हमारे लिए डिस्कार्डेड हो, लेकिन दूसरों के लिए वैल्यूएबल जरूर से जरूर होती हैं। दूसरा देखिए, what do the boys appear like to the author in the story. Story में कहती है ऑथर कि बच्चे उन्हें कैसे दिखाई देते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे इन्हें कैसे दिखाई देते हैं, तो ये इनको अर्ली मॉर्निंग बर्ड्स की तरह दिखाई देते हैं। तो morning crows, evening crows, morning birds, evening birds, तो आप बोलेंगे मॉर्निंग बर्ड्स, क्योंकि सुबह सुबह ये बच्चे उठ करके तड़के आ जाते हैं और दोपहर तक ये वापस भी चले जाते हैं अपना काम करके। सो इस वजह से ऑथर ने इन्हें क्या बोला है, इन्हें बोला है morning birds. Clear? Poetic devices भी पढ़ाऊंगी बेटा, सारी चीजें क्लियर करवा दूंगी, टेंशन मत लो, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बता रही हूँ। फिर आओ डीप वाटर में। डीप वाटर किसने लिखी है? विलियम डगलस ने लिखी है। विलियम डगलस ने यहाँ पे अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है। उसमें इनको किस चीज से डर होता है? पानी से डर होता है, है ना। और यहाँ पर उन्होंने बताया है कि मैं भी सफरर हूँ, मेरे को पानी से डर लग रहा था, लगता था, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि if you have a fear of something, it is just in your mind, state of mind. Actually में फियर जैसी कोई चीज नहीं होती, बस ये हमारी थॉट होती है। फियर इज ओनली फियर, है ना। एक्चुअली में there is nothing like fear. सोच से फियर ही फियर है, मतलब डर ही डर है और कुछ नहीं है। क्योंकि अगर आप चाहो तो आप किसी भी परेशानी से बाहर निकल सकते हो, जैसे मैं निकला हूं वैसे ही आप भी निकल सकते हो, है ना। सो अगर आपको किसी चीज में आगे निकलना है तो आप उसके बारे में बहुत ज्यादा सोचना छोड़ दीजिए, स्पेशली डर को सोचना छोड़ दीजिए, क्योंकि डर के आगे ही जीत है, है ना। अब ये इस चैप्टर में हमें बताया जाता है कि अगर हमारे अंदर करेज है, हिम्मत है, पावर है, तो हम किसी भी परेशानी, किसी भी दिक्कत से बाहर निकल सकते हैं, हर एक प्रॉब्लम को साइडलाइन कर सकते हैं और उसको ओवरपावर कर सकते हैं। विलियम डगलस की खुद की ऑटोबायोग्राफी आपके लिए कैसे एक मॉरल बूस्टर है, ये आपसे पूछा जा सकता है, तो आप ये बताएंगे हिम्मत, ताकत आपको जिंदगी में कुछ बहुत बड़ा करवाने की हिम्मत देती है। ठीक, अब कैरेक्टर्स के बारे में अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो डगलस, यहाँ पर विलियम डगलस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। डगलस की बचपन की लाइफ बताई गई है कि कहाँ से उन्हें पानी का एवर्जन हुआ। जब वो दो तीन साल के थे, कैलिफोर्निया बीच पर जाते हैं, उनको एक, अ, अ, वेव जो होती है वो नॉकडाउन कर देती है, और जैसे ही वेव उनको नॉकडाउन करती है वो, अ, डर जाते हैं, उनके अंदर पानी का डर पैदा हो जाता है। फिर बताया गया है कि वो वापस, अब देखो, अ, विलियम डगलस के एफर्ट्स कहाँ कहाँ दिखाए गए। पहली बार एवर्जन होने के बावजूद भी वो दोबारा वापस जाते हैं स्विमिंग सीखने के लिए, जाते हैं ना, कहाँ जाते हैं? याकिमा रिवर पर, वाई एम सी ए पुल पर, जो शैलो एंड से दो से तीन मीटर का है, डीप एंड से नाइन मीटर का है, वो वहां पर स्विमिंग सीख ही रहे होते हैं कि एक यंग ब्रूसर लड़का, जवान, हट्टा कट्टा गबरू, वो आकर के उन्हें तफरी तफरी में फेंक देता है, उनके साथ प्रैंक करता है, और वो तफरी तफरी में मरते मरते बचते हैं। वो डीपेस्ट एंड में भेजता है, फेंकता है नौ मीटर डीपेस्ट एंड में। अब जब वो नौ मीटर डीपेस्ट एंड में फेंकता है ना, तो विलियम डगलस काफी बार बाहर आने की कोशिश करते हैं, लेकिन विलियम डगलस लास्ट में बहुत, ऐसा नहीं है कि उन्होंने हिम्मत नहीं करी, कई बार उन्होंने हिम्मत करी ऊपर आने की, लेकिन लास्ट में उन्होंने अपनी हिम्मत को त्याग दिया, क्योंकि वो अपना, अ, दिमाग खो चुके थे, मतलब वो अनकॉन्शियस हो चुके थे। और जब तक वो होश में थे तब तक तो उन्हें डर लग रहा था, लेकिन जैसे ही उन्होंने अपने होश खोए वैसे ही उन्हें एकदम शांति सुकून दिखने लगा। और जब उन्हें होश आया तो वो पुल के किनारे पड़े हुए थे, वॉमिट कर रहे थे। अब वॉमिट कर रहे थे, फिर क्या हुआ?
जब वो वॉमिट कर रहे थे तो फिर उनके अंदर पानी का डर पैदा हो गया। अब वो ना स्विमिंग कर पाते थे, ना बोटिंग कर पाते थे, ना किसी भी तरह की कोई भी स्विमिंग एक्टिविटी को एंजॉय कर पाते थे, ठीक। तो अब वो स्विमिंग एक्टिविटी को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं अगर यही करता रहा तो मैं किसी भी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पाऊंगा, तो मुझे वापस से स्विमिंग सीखनी है। तो वो इंस्ट्रक्टर हायर करते हैं जो उनको तीन स्टेप में स्विमर बनाता है और पहले वो क्या करता है, उनको टू एंड फ्रो मोशन करवाता है पानी के अंदर with the help of pulley, फिर वो उनको सिखाता है इनहेल एक्सहेल कैसे करना है, और फिर तीसरा स्टेप उन्हें क्या सिखाता है कि आपको किस तरीके से हाथ पैर मारने हैं। सो वो फिर एक अच्छे स्विमर बन जाते हैं और फिर वो डर के आगे जीत पा लेते हैं। सो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। तो तीसरा जो कैरेक्टर है आपका वो इंस्ट्रक्टर है जो विलियम डगलस को हेल्प कर रहा है स्विमिंग सीखने में। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब यहाँ पर क्वेश्चंस फटाफट देखेंगे। कह रहे हैं what is the story deep water speaking about, किस चीज के बारे में बात करती है डीप वाटर स्टोरी, फटाफट करेंगे। Fear of water and the way to overcome it, fear of people, fear of dogs, fear of swimming. तो सिंपल सी बात है, पानी का डर बताया गया यहाँ पर, उससे ओवरकम कैसे करते हैं ये बताया गया। How did the author fears vanish, author का डर कैसे गायब हुआ? करेज, गाइडेंस और डिटर्मिनेशन के साथ, केयर के साथ, मम्मी के वर्ड्स के साथ या फिर गाइडेंस के साथ। अच्छा, मम्मी का भी गेस्ट अपीयरेंस है, लेकिन मम्मी का अपीयरेंस उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सो आपको स्पेशली हाईलाइट नहीं करना है मम्मी के अपीयरेंस को, ठीक है। मम्मी ने खाली उनको सजेस्ट किया था कि वो कौन सी जगह पर स्विमिंग सीखने के लिए जाएं। सो यहाँ पर उन्होंने अपने, अब विलियम डगलस कैसे एक अच्छे स्विमर बन गए, कैसे उनका डर गायब हुआ, तो अब ये लिखेंगे करेज, गाइडेंस और डिटर्मिनेशन की वजह से। गाइडेंस के लिए इंस्ट्रक्टर था, करेज उन्होंने अपने अपने आप से हिम्मत जुटाने की कोशिश करी और उनके अंदर रेजोल्यूशन था कि करना है तो करना है, जिद है तो जिद है, तो वही जिद उनको एक अच्छा स्विमर बना पाती है। वरना आप सोचो ना, अगर आपको किसी चीज़ से डर लगता है तो आप कभी उसको ओवरकम कर सकते हो नहीं। नेक्स्ट है आपका conclusion of the rat trap chapter. The rat trap story जो है वो एक रैट ट्रैप सेलर की है, है ना, जो कि बहुत ज़्यादा मतलब चोरी चकारी और बुरे कामों में इन्वॉल्व होता है, क्योंकि उसका कोई नहीं होता है, गरीब भी होता है वो, तो अपना पेट पालने के लिए वो चोरियां और भीख मांगता है, लेकिन बाद में वो अपने रास्ते सुधार लेता है, है ना, रास्ते वो अपने सुधार लेता है। और वो रास्ता कैसे सुधारता है वो लव और कंपैशन की मदद से, because love and compassion of Adela Wilmanson, because of the love and compassion of Adela Wilmanson, rat trap seller is able to change his ways, है ना। और अगर आप किसी को लव और कंपैशन देते हो तो आप किसी भी बुरे इंसान को अच्छे में कन्वर्ट कर सकते हो। वही चीज यहाँ पर दी गई है कि world through kindness and compassion, in addition it teaches that materialistic thing never bring inner joy, only love and respect does. अगर आपको अं-, अंदर से खुश होना है ना, तो वो आपको कौन देगा? लव और रिस्पेक्ट आपको ही देगी, वरना आपको मटीरियलिस्टिक चीजें कभी भी खुश नहीं होने देती, है ना। और साथ ही साथ में काइंडनेस और कंपैशन आपके रास्तों को बदल भी सकती हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं। सबसे पहले आपको पेडलर के बारे में बताया गया। पेडलर का बहुत सारे नेम है। पेडलर का नाम, पेडलर का नाम आपका, हेलो,
मैम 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 थोड़ा सा शेयरिंग करवाओ बच्चों से, बोलो कि बोला थोड़ा सा शेयर करो अपने दोस्तों को, सबको बुलाओ और थोड़े नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन पूछो, जिससे क्या है कि वो रेट बढ़ेगी ना वैसे ये पार पहुँच जाएगा, आठ हज़ार से ऊपर चला जाएगा, बस इनको बोल दो फटाफट से, ठीक है।
अच्छा अच्छा ठीक है। हम्म हम्म। अच्छा एक बात फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताओ, बहुत सारे आपके फ्रेंड्स हैं ना, आप अपने सारे फ्रेंड्स को शेयर करो, सारे जितने भी आपके दोस्त हैं उन सभी को शेयर करो जल्दी से, है ना, कि सब लोग आ जाएं और सभी आकर के पढ़ लें। बहुत सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। देखो पेडलर कौन था, पेडलर के कुछ नाम बता सकते हो फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताओ। पेडलर का नाम बता सकते हो कुछ फटाफट, पेडलर के कुछ नाम, पेडलर के और कौन कौन से नाम थे? स्ट्रेंजर नाम था, है ना, और उसको रैट ट्रैप सेलर भी कहा जाता था, साथ में उसको वेगाबॉन्ड भी कहा जाता था क्योंकि उसके पास कोई घर नहीं था रहने के लिए, है ना, है कि नहीं है? तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर आता है इसमें एक ओल्ड क्रॉफ्टर। अच्छा पेडलर के बारे में अगर बोला जाए, उसके हुलिये के बारे में डिफाइन करो तो वो पतला था, कमजोर था, है ना, उसके आंखों में हमेशा भूख मंडराती रहती थी, ये सारी चीजें मेंशन करी गई हैं। और फिर उसके बाद बोला गया है ओल्ड क्रोफ्टर। ओल्ड क्रोफ्टर वो बंदा है जिसने रैट ट्रैप सेलर को एक रात के लिए आसरा दिया, उसको खाना भी खिलाया, है ना, उसके साथ टोबैको रोल भी शेयर किया, उसके साथ गेम भी खेला और उसके साथ अपने कॉन्फिडेंशियल्स भी शेयर किए। उसे ये भी बताया कि थर्टी क्रोनर्स कहाँ रखें, जिसके घर पे इसने चोरी करी थी। आयरन मास्टर आयरन मिल का मालिक है जो रैट ट्रैप सेलर को अपने घर लेकर के गया है और जिसने मिस्टुक किया है रैट ट्रैप सेलर को, क्या समझ करके, नील्स ओलफ समझ करके। फाइन। फिर आती है डॉटर एडला, वो आयरन मास्टर की बेटी है और एडला विलमेंसन बहुत काइंड और कंपैशनेट है, उसके अंदर परसुएडिंग स्किल्स बहुत अच्छी हैं और वही इकलौती लड़की है जिसके लव और कंपैशन की वजह से जो रैट ट्रैप सेलर है वो अपने अपने रास्ते बदल पाया। समझ में आ गया ना? अब मैं क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, आप फटाफट मुझे आंसर करेंगे, आपको सारे कैरेक्टर्स पता चल गए, चाहे वो आयरन मास्टर हो, चाहे वो रैट ट्रैप सेलर हो और चाहे वो कौन हो, एडला विलमेंसन। फाइन। अब मुझे फटाफट क्वेश्चन का आंसर करके बताइए, in what manner has the story been narrated? ये जो स्टोरी है ये किस तरीके से नरेट करी गई है? Non fiction style, realistic manner, fairy tale manner या फिर नन ऑफ दीज। ये कहानी जो है आपकी वो मनगढ़ंत नहीं है, फिक्शियस नहीं है, फिक्शियस तो है ही। क्या ये रियल स्टोरी है? नहीं। क्या ये फेरी टेल है या फिर नन ऑफ दीज? आपकी बताइए, ये जो कहानी रैट ट्रैप सेलर वाली आप पढ़ रहे हो, ये आपकी जो स्टोरी है वो किस तरीके से किस, किस पैटर्न में लिखी गई है? फटाफट आंसर करके बताओ। क्या ये मनगढ़ंत कहानी है या ये रियल कहानी है, है या फिर ये मनगढ़ंत कहानी नहीं है या फिर कुछ भी नहीं होगा इसका answer. This is not realistic, ये एक फेयरी टेल है, ये एक फेयरी टेल है, है ना, ऐसे ही मनगढ़ंत कहानी बनाई गई है। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, कह रहा है what is the message of the story. Story message क्या देती है हमें? Love and kindness are powerful reformers, kindness powerless होती है या काइंडनेस एनकरेज करती है चोरों को, या फिर थीव नीड्स रेप्रिमेंडेड, जो चोर होते हैं उन्हें पछताना पड़ता है। फटाफट बताइए क्या होगा। अच्छा, आप सेशन को शेयर करो, अपने सारे फ्रेंड्स को बुला के लाओ, जो भी आपके फ्रेंड्स वगैरह है ना उनको आप शेयर कर सकते हो सेशन को, ताकि वो भी बेनिफिट उठाएं। और सेशन को लाइक जरूर कर दो ताकि सारे के बच्चों, सारे के सारे जितने भी बच्चे हैं जो पेपर देने जा रहे हैं उनको यहाँ पे हेल्प जरूर मिल पाए, राइट। और अगर आप चाहते हो केमिस्ट्री, फिजिक्स और भी सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन करना तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल हो आफ्टरवर्ड्स। ओके, मतलब आपके बाकी प्रिपरेशन में आपको प्रॉब्लम ना आए, है ना। चलो, और जल्दी जल्दी आंसर करो सभी के सभी। हाँ, ये चैप्टर हमें सिखाता है लव एंड काइंडनेस कितने पावरफुल रिफॉर्मर्स हैं, लव एंड काइंडनेस किस तरीके से चीजों को बदल सकते हैं।
वेरी गुड। चलो अब आगे बढ़ते हैं, हम नए चैप्टर पे जाएंगे, इंडिगो। फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइए, इंडिगो चैप्टर को तो लिखा है लूस फिशर ने, है ना, रैट ट्रैप चैप्टर को लिखा है सेल्मा लेगरलॉफ ने। आप मुझे बताइए यहाँ पर किसकी बायोग्राफी मेंशन है, ये चैप्टर जो इंडिगो है उसमें किसकी बायोग्राफी मेंशन है, फटाफट आंसर करके बताइए, हुज बायोग्राफी इज दिस। अब देखो यहाँ पर हमें पता चलता है कि गांधी जी ने कैसे ब्रिटिशर्स के against freedom fight fight start किया और किस तरीके से सिर्फ गांधी जी ने सिर्फ ब्रिटिशर्स को हटाने के लिए ही फाइट नहीं किया, बल्कि लोगों के लिए भी कितने सारे काम किए, है ना। तो जल्दी से आंसर करके बताओ मुझे, ये जो स्टोरी है ये किसकी है? महात्मा गांधी की। शाबाश। तो महात्मा गांधी का इंटरव्यू ले रहे हैं कौन? लूस फिशर। और महात्मा गांधी के बारे में उन्हें पता चलता है कि महात्मा गांधी सिर्फ एक अच्छे लीडर ही नहीं थे, बल्कि उन्होंने बहुत सारे काम किए लोगों के लिए भी, लोगों के बेटरमेंट के लिए भी। सो गांधी जी को सिर्फ उन्होंने ऐसे मेंशन नहीं किया कि उन्होंने इंडिया को फ्री करवाया, बल्कि उन्होंने लोगों के वेलफेयर के लिए भी काम किया। सो ये स्टोरी आपकी यही हाईलाइट करती है कि Gandhi ji was a great reformer also, including the freedom fighter. अब इसमें आपके कौन कौन से कैरेक्टर्स हैं? राजकुमार शुक्ला है। अब जल्दी से बताओ मुझे राजकुमार शुक्ला का प्रोफेशन क्या था? महात्मा गांधी के ऊपर ही पूरी स्टोरी दी गई है, है ना, the life of Mahatma Gandhi से ही एक्सेप्ट निकाला गया है और महात्मा गांधी लीडर बहुत अच्छे हैं, इस चैप्टर में बताया गया है। एडवर्ड गेट भी मेंशन है यहाँ पर, सी एफ एंड्रयूज भी मेंशन है यहाँ पर, राजेंद्र प्रसाद भी मेंशन है यहाँ पर, ठीक है ना। अब आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर राजकुमार शुक्ला, महात्मा गांधी और फिर उसके बाद राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद वो पहले पर्सन है जहां पटना जाने के बाद गांधी जी ने सबसे पहले जिसके घर में स्टे किया था वो राजेंद्र प्रसाद थे, right. Very good. Share cropper है, राजकुमार शुक्ला को बताया गया है कि वो बहुत रिजोल्यूट पर्सनालिटी है, उसने गांधी जी को जगह जगह फॉलो किया और क्योंकि वो एक ऑप्रेस्ड पर्सनालिटी था, वो लोगों से बहुत ही ज्यादा उत्पीड़न झेल रहा था, ब्रिटिश लैंडलॉर्ड बहुत ज्यादा परेशान कर रहे थे, कंपनसेशन मांग रहे थे, मांग रहे थे इंडिगो के बदले, तो इस वजह से वो गांधी जी की हेल्प मांगने गया था कि गांधी जी अगर मदद करेंगे, वो पढ़े लिखे इंसान है, तो फिर हमारा कुछ ना कुछ भला जरूर हो सकता है, है ना। राजेंद्र प्रसाद के घर पर गांधी जी को किस तरह का टॉर्चर मिला, ये भी एक क्वेश्चन है जो आपसे पूछा जा सकता है। तो राजेंद्र प्रसाद के घर पर गांधी जी को अच्छा ट्रीटमेंट नहीं मिला, उनको ये सोचा गया कि ये भी एक गरीब किसान ही है और उनके घर का उन्हें पानी तक पीने नहीं दिया गया। फाइन, इतना क्लियर है सभी लोगों को? मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बता दीजिए फटाफट, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम बात करें यहाँ पर सी एफ एंड्रयूज की, तो ये एक पैसिफिस्ट है। वैसे तो ये इंग्लिशमैन ही है, लेकिन ये पैसिफिस्ट है, गांधी जी से बहुत ही ज्यादा इंस्पायर है, गांधी जी को बहुत ज्यादा मानता है और गांधी जी से कहता है कि मैं आपको चंपारण मूवमेंट में आपका सपोर्ट भी करना चाहता हूँ, ठीक है। और एडवर्ड गेट के बारे में अगर बात करें यहाँ पर, तो वो गवर्नर है प्रोविंस के, है ना, जिन्होंने गांधी जी के खिलाफ जो केस हुआ था उसको ड्रॉप करवाया था, है ना। तो I hope this is quite clear to everybody. Main major characters आपके राजकुमार शुक्ला हैं, महात्मा गांधी हैं और राजेंद्र प्रसाद हैं। ये तो लास्ट में एक छोटे से मोमेंट के लिए दिखाए गए हैं जहां पर गांधी जी ने स्टेटमेंट दिया था कोई भी बाहर वाला बंदा आकर के हमको रूल नहीं कर सकता, ठीक है। हाँ, आप एक चीज सुनिए, अपने फ्रेंड्स को ये सेशन शेयर करिए, अगर आपके फ्रेंड्स भी आज पेपर देने के लिए जा रहे हैं तो उनको भी काफी ज्यादा हेल्प होगी। कह रहा है why was Motihari back with peasants.
मोतीहारी जो था वो पूरा ब्लैक क्यों हो गया था पीजेंट से? Because of people rights, because of operation of the British, या फिर because their champion was in trouble, या फिर नन। जल्दी से बताइए फटाफट, आंसर करके बताइए। जो मोतीहारी था, Motihari is the capital of Champaran, वहां पर बाहर दूर दूर तक आप लोग को गरीब किसान दिखाई दे रहे थे, तो वहीं पे बोला गया है कि मोतीहारी पूरा किसानों से काला पड़ गया था। ऐसा क्यों बोला गया है? क्योंकि जो उनका लीडर था, उनका चैंपियन था, जो गांधी जी थे, वो ट्रबल में थे, वो परेशानी में थे, उनको जेल में बंद करने की बात करी जा रही थी, उनके खिलाफ केस चल रहा था, एंड नोबडी वांट्स कि एक, एक रिफॉर्मर जिसने हमारा इतना सपोर्ट किया है वो जेल चला जाए। फाइन, चलिए फटाफट से आंसर करके बताइए। सेकंड वाला कह रहा है how did Mahatma Gandhi address the action of the people of Motihari. Mahatma Gandhi का रिप्लाई क्या था मोतीहारी के, अ, लोगों के लिए? As liberation from the fear of British, by calling them courageous, या फिर बाय chiding the, uh, lawyers, या फिर नन। गांधी जी का जो एक्शन था है ना मोतीहारी के लोगों के लिए, वो क्या था? फटाफट बताइए आप जल्दी से, है ना। As liberation from the fear of British, या फिर उन्होंने यहां पर आपको बाय कॉलिंग देम करेजियस बोला, या फिर उन्होंने लॉयर को हड़काया। लॉयर को हड़काना तो उन्होंने मुजफ्फरपुर में किया था, है ना। फटाफट आंसर करके बताइए जल्दी से एवरीबॉडी। एक और छोटे से क्वेश्चन का आंसर देंगे, ठीक है ना। आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताएंगे, जल्दी से आंसर करके बताएंगे कि गांधी जी ने, ठीक है, जितने भी ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स थे उनसे कितने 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 परसेंटेज की डिमांड करी थी, कंपनसेशन में कितने परसेंट की डिमांड करी थी, जल्दी से ये बताइए, आंसर करके बताइए फटाफट एवरीबॉडी, आंसर करके बताइए फटाफट जल्दी से। क्या
तुम फटाफट इन बच्चों को बोलो कि यार आठ हजार तो फटाफट क्रॉस कराओ, और तुम लोग चार हजार से ऊपर भी लाइक नहीं करवा सकते क्या? मतलब ऐसे इतनी तुम्हारे लिए मतलब सुबह सुबह अरे मैं हुई नहीं, मैं जयपुर आ गया था रात को।
आप आ जाइए, आप आ जाइए।
<laughs> ठीक है, तो ये करो कि बोला कि यार मतलब तुम्हारी में इतने सुबह जल्दी आई हो तो तुम लोग मतलब आठ हजार प्लस भी नहीं करवा सकते और साढ़े चार हजार लाइक भी नहीं करवा सकते, मतलब ऐसा इतनी नाराजगी, मतलब ऐसे मतलब कुछ ऐसे टाइप की बोलते हो करो, ठीक है।
अच्छा चलिए ठीक है, हम्म हम्म चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हम्म, जल्दी से फटाफट सेशन को ना आप लोग शेयर करो, है ना, जल्दी से फटाफट सेशन को शेयर करो। देखो मैं सुबह सुबह उठ करके आप लोगों के लिए, रात में बिना सोए सुबह उठ करके आप लोगों के लिए यहाँ पर आ सकती हूँ। सो आप यहाँ पर आराम से दस हज़ार स्टूडेंट्स क्रॉस करवा सकते हो। ये सेशन में जो लाइक्स है ना उनको बढ़ा दो ताकि बच्चे यहाँ पर चैनल पे आए और वो सारे के सारे सेशंस का बेनिफिट उठा पाए। फटाफट आंसर करके जल्दी से मुझे कॉमेंट सेक्शन में ये भी बता दो क्या होगा इसका आंसर। एवरीबडी वेरी गुड। पच्चीस, देखो अब सुनो बहुत ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो भी मैं आप लोगों को बता रही हूँ। गांधी जी ने बोला था कि तुम मुझे पचास परसेंट दे दो, जबकि ये जो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स थे वो ये सोच रहे थे कि ये हंड्रेड परसेंट मांगेंगे। जब गांधी जी ने पचास की बात करी तो उन्होंने पच्चीस में मैटर रफा दफा करवाया कि हम तो इतना नहीं दे पाएंगे, आप पच्चीस में खत्म करो। समझ में आ रही है सभी लोगों को? ठीक है, Very nice, very nice, very nice, very nice, very nice, very nice, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो, सो आई होप इतना क्लियर हो गया होगा सभी लोगों को। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट परसेंट है। अब मुझे ये बताओ, गांधी जी के बारे में एक और चीज मेंशन करी गई है, या इस चैप्टर में इंडिगो के बारे में एक और चीज मेंशन करी गई है कि जो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स थे वो आ, कितने परसेंट पर खेती करवाते थे ये गरीब किसानों से, कितने परसेंटेज उनके लैंड पर खेती करवाते थे और एज अ किराया उसको वसूलते थे, तो कितने परसेंट पे वो खेती करवाते थे, फटाफट आंसर करके बताओ जल्दी से एवरीबॉडी, है ना। अब गांधी जी ने जो लोग मोतीहारी में उनको सपोर्ट करने के लिए आए थे, उन्होंने उनको बोला कि दे आर कंसिडर्ड और address as the liberation. Liberation का मतलब होता है रिहाई, from the fear of British. देखो अब ये लोग, इन लोगों के अंदर से डर निकल रहा है, इस तरीके से डर निकल रहा है। पंद्रह percent, very good very good very good, है ना। और कौन सी, कौन सी वो चीज थी, है ना, कौन सी वो चीज थी आ, या कौन सी वो कंट्री थी जो कि सिंथेटिक इंडिगो बनाने लगी थी, जिसकी वजह से इन लोगों की इतनी ऑडेसिटी बढ़ गई थी कि इन्होंने कंपनसेशन मांगना शुरू कर दिया था गरीब किसानों से। सो, कौन सी कंट्री सिंथेटिक इंडिगो बना रही थी, ये फटाफट आंसर करके बताइए। फिर हम पोएट्स एंड पैनकेक्स पे जाते हैं। देखो poets and pancake is one of the story जो कि लिखी है अशोका मित्रन ने, ठीक है। अशोका मित्रन कौन है? अशोका मित्रन जो है वो जेमिनी स्टूडियो में काम करते हैं, वहां पर एक ब्रांड, मेकअप ब्रांड यूज होता है, that is no Germany. Very good, very nice, very nice, very nice. So poets and pancakes जो स्टोरी है वो अशोका मित्रन ने लिखी है। अशोका मित्रन इसके राइटर हैं। वो जेमिनी स्टूडियो की बात यहाँ पर करते हैं, वो जेमिनी स्टूडियो में काम करते हैं, he is working in Gemini studio, ठीक है ना। और वहां पे जो मेकअप ब्रांड यूज होता है वो है आपका पैनकेक। वहां पर उन्होंने बताया है कि जेमिनी स्टूडियो किस तरीके से डेवलप हुआ, किस टाइम पर वो इतना ज्यादा डेवलप हुआ, इन्फेंसी वहां पर उस टाइम पे कितनी ज्यादा बढ़ गई थी। सो, यहाँ पर उन्होंने इंडिपेंडेंट इंडिया की इन्फेंसी के बारे में भी बताया है और साथ साथ में ये भी बताया है कि किस तरह की प्रॉब्लम्स वहां पर एक्टर और एक्ट्रेसेस फेल करते थे और क्या था जेमिनी स्टूडियो और किस तरह से वहां पर काम होता था। फाइन। तो अब यहाँ पर अगर आपसे मेन कैरेक्टर्स पूछ लिए जाए तो मेन कैरेक्टर कौन कौन है? सबसे पहले आपको याद रखना है अशोका मित्रन जो कि राइटर थे, लेकिन वहां पर उनका काम क्या था? न्यूज़पेपर की कटिंग वो आ, काटते थे और चिपकाते थे, काटते थे और चिपकाते थे। फाइन, समझ में आ गया ना। ऑफिस बॉय कौन था? ऑफ, आप मुझे बताएंगे ऑफिस बॉय की एज क्या थी? मैं आपको बताती हूँ ऑफिस बॉय करता क्या था। ऑफिस बॉय क्राउड को संभालता था, उनके मुंह पे स्लैप पेंट करता था, ठीक है ना। और साथ ही साथ में वो बहुत ज्यादा चिढ़ता था। किससे चिढ़ता था? सुब्बू से। आप कमेंट सेक्शन में मुझे जल्दी से आंसर करके बताओ ऑफिस बॉय की लगभग एज क्या होगी, वो अपनी कितनी उम्र का होगा। फिर नाम आता है सुब्बू का। सुब्बू वहां का सबसे जुगाड़िया आदमी बताया गया है, सबसे जुगाड़िया आदमी। और सुब्बू हर चीज में आगे था, हर चीज में आगे, हर चीज में बेस्ट था वो, राइट। तो वर्सेटाइल पर्सनालिटी कौन है? सुब्बू है। उसको एक्टिंग, ठीक है, अ, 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 पोएम लिखना, ठीक है, मैनेजमेंट करना, सब कुछ आता है और लोग उसे बहुत ज़्यादा, अ, अ, अच्छा भी मानते हैं, वो लोगों को सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा करता है। हाँ, अर्ली फोर्टीज लिख करके आओगे। एक लीगल एडवाइजर भी है वहां पे, है ना, जो लॉयर है जेमिनी स्टूडियो का, और वो बहुत खास है बॉस का। सुब्बू भी बॉस का बहुत ज्यादा खास है, सुब्बू ब्राह्मण है। लीगल एडवाइजर जो है वो यहाँ पर बताया गया है कुछ इस तरीके का कि वो लीगल एडवाइजर सिर्फ नाम का था, एक्चुअली में उसके अंदर लीगल एडवाइजर जैसी कोई भी चीज नहीं थी। ठीक, स्टीफन स्पेंडर कौन है? स्पीड-, स्टीफन स्पेंडर वो राइटर हैं जिनकी लैंग्वेज लोगों को समझ में नहीं आती है और उनका आना आज तक जेमिनी स्टूडियो में एक क्वेश्चन मार्क ही बना हुआ था, because nobody was able to consider him कि वो कौन है, है ना। लेकिन ये बाद में पता चलता है अशोका मित्रन को जब वो एक बार लाइब्रेरी में बैठे हुए उनके राइटअप्स को पढ़ रहे होते हैं। फाइन, अब ये तो हो गया, ये एक एक आपको कैरेक्टर का ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, who was the founder of Gemini Studio. Gemini Studio का फाउंडर कौन है आपको ये बताना है, वही बॉस भी है। तो who is the founder of Gemini Studio, answer करके बताओ। And what has been the makeup room compare to, makeup room को किससे कंपेयर किया गया ये भी बताओ। और सेशन को ना फटाफट से ना एक बार ही आप लोग देखो, मैं सुबह सुबह आप लोग के लिए उठ करके आई हूँ, है ना। आपके और भी टीचर्स आपको यहाँ पर रेगुलर बेसिस पे मिलते रहेंगे। आप सेशन को लाइक करो, ठीक है ना, जिससे थोड़ा सा मोटिवेशन मेरा भी बढ़े। जैसे आप लोग का मोटिवेशन सुबह सुबह बढ़ रहा है ना, वैसे ही मेरा भी मोटिवेशन थोड़ा सा बढ़ जाए कि यार बच्चे इतना तो कंसिडर कर रहे हैं that they are liking this session. और अब, अब अगर इधर आप लोग लाइक करोगे ना, उधर जितने भी बच्चे हैं पढ़ने वाले वो यहाँ पर आकर के पढ़ लेंगे, ठीक है। चलो एवरीबडी, हाँ पॉपअप पहुंच जाता है ना उन लोग के पास, नोटिफिकेशन पहुंच जाता है। हमें जल्दी खत्म करना है, सात बजे तक सब वाइंड अप, सात बजे मैं आप लोग को फ्री कर दूंगी। S S Sivan, very good, S S Sivan founder है जेमिनी स्टूडियो के और ये बॉस भी है वहां के लोगों के। फिर देखो मेकअप रूम को किससे कंपेयर किया गया है, तो मेकअप रूम को कंपेयर किया गया है एक हेयर कटिंग सलून से। वहां पर बहुत ज्यादा लाइट होती है जो एक्टर एक्ट्रेसेस को बहुत ही ज्यादा ट्रबल और परेशानियों में डाल देती हैं, बहुत ज्यादा दिक्कत फेस कर रहे हैं वो लोग। फाइन, है ना, कौन एक्टर और एक्ट्रेसेस वहां की लाइट्स की वजह से। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग, इंटरव्यू चैप्टर पे जाएंगे। इसको लिखा है क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर ने। इंटरव्यू में अलग-अलग लोगों के इंटरव्यूज के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से लोगों के अलग-अलग इंटरव्यूज होते हैं। कोई उसे हॉरर बोलता है तो कोई उसे जख्म बोलता है, कोई उसे बोलता है कि अरे वो बहुत ही ब्रेथ टेकिंग एक्सपीरियंस होता है, और कुछ लोग बहुत अच्छे से इंटरव्यू देते हैं। जिसमें से एक एग्जाम्पल लिया गया है अम्बर्टो इको का। तो अम्बर्टो, अम्बर्टो इको का भी यहाँ पर इंटरव्यू लिया गया है, जिनका इंटरव्यू सबसे जबरदस्त था, और उनका इंटरव्यू लेने वाला कौन था आप मुझे बताइए। Who was taking the interview of, uh, Umberto Eco, है ना, और उन्होंने कौन सी नॉवल लिखी थी जो बहुत ही फेमस हुई थी। इंटरव्यू का अगर आपसे थीम पूछा जाए तो बस आप ये याद रखना, इंटरव्यू का थीम कुछ नहीं है, बस ये बताना है कि अल-, जो इंटरव्यूज होते हैं वो किस तरीके से कंडक्ट करवाए जाते हैं, है ना, उसमें क्या-क्या पूछा जाता है, किसका क्या रोल होता है, और साथ ही साथ में अलग-अलग लोगों के क्या ओपिनियन होते हैं इंटरव्यू के बारे में। मुकुंद पद्मनाभन, पूरा नाम याद रखिएगा, अजीब नाम है बट आप लोग को याद रखना है, ठीक है। चलिए फटाफट ना सेशन को आप 10,000 क्रॉस करवाइए, और कैसे करवाएंगे, सेशन को लाइक करेंगे और चैट रेट में फटाफट फटाफट आंसर करेंगे। या अम्बर्टो इको ने लिखी थी the name of the rose, और उनकी किताब आज तक एक मिस्ट्री है कि वो फेमस क्यों हुई। हालांकि अम्बर्टो इको कहते हैं अगर ये 10 साल पहले आई होती या 10 साल बाद आई होती तो ये इतना फेमस ना हो पाती। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो भी पढ़ा रही हूँ ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो इसमें कौन कौन इंपॉर्टेंट है, एक तो अम्बर्टो इको इंपॉर्टेंट है और दूसरे मुकुंद पद्मनाभन इंपॉर्टेंट है। अम्बर्टो इको कौन है? अम्बर्टो इको प्रोफेशन में तो एक प्रोफेसर है, प्रोफेशन में वो क्या है, वो एक प्रोफेसर है, ठीक है ना, वो सिमियोटिक के प्रोफेसर हैं, ठीक। और आ, वो आ, इटली की एक यूनिवर्सिटी में जिसका नाम है बोलोग्ना, वहां पर वो काम करते हैं। वो कहते हैं मैं हूं तो एक प्रोफेसर लेकिन मैं जाना जाता हूं एक नॉवलिस्ट के लिए, मुझे इस चीज का बुरा नहीं लगता। जबकि नॉवल लिखना सिर्फ उनका एवी वाला काम है, वो संडे को नॉवल लिख लिया करते हैं, उन्हें पता नहीं था कि उन्हें लोग नॉवलिस्ट के नाम से जानने लगेंगे। फाइन, आगे देखिए मुकुंद पद्मनाभन कौन है? अच्छा, इनकी इनकी राइटअप का नाम याद रख लेना, राइटअप का नाम है the name of the rose, है ना, यही नॉवल है जो बहुत ज्यादा फेमस हुई थी, इसकी इतनी मिलियंस में कॉपीज बिक गई थी। फाइन, अब देखिए मुकुंद पद्मनाभन कौन है? ये है द हिंदू से, ठीक है ना, ये जिस कंपनी से बिलोंग करते हैं वो द हिंदू न्यूज़पेपर की है, और ये एक इंटरव्यूअर है जिन्होंने अम्बर्टो इको का, इको का इंटरव्यू लिया था। फाइन, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखेंगे। इंटरव्यू पे बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। हाँ, वेरी गुड। बोलोग्ना कहाँ की यूनिवर्सिटी है? इटली की यूनिवर्सिटी। अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, what is the reason for huge success of novel the name of the rose. ये जो ये जो नॉवल है इसकी सक्सेस का राज क्या है? What is the Raaz of this success, है ना, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। Mystic, metaphysics and medieval history period used, या फिर डिटेक्टिव स्टाइल एंड थियोलॉजी, या फिर all all of these. The name of the rose जो नॉवल है उसकी जितनी चर्चाओं का कारण क्या बना? आपको बताया गया ना किस स्टाइल में उसको लिखा गया था, वो किस चीज का कॉम्बिनेशन थी, तो फटाफट बताओ क्यों वो बोल रहे हैं 10 साल पहले लिखी जाती और 10 साल बाद लिखी जाती तो इतना इंटरेस्ट लोगों का डेवलप ना होता। तो उसको कुछ इस तरीके से उन्होंने लिखा था जो चीज बहुत इंपॉर्टेंट थी। फटाफट बताइए क्या होगा इसका आंसर, एवरीबडी जल्दी से बताइए। सेशन को लाइक कर दें ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी यहाँ पर आ जाएं। आधे घंटे में आप लोग के और लूंगी, सारा आपको सिलेबस कंप्लीट करवा दूंगी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता दूंगी। वो क्वेश्चन जरूर से जरूर पढ़ लेना, वो क्वेश्चंस आप लोग जरूर से जरूर पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है।
वेरी गुड। हम्म, हाँ, कुछ बच्चे डी आंसर कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी आंसर कर रहे हैं। तो मैं बता दूं सारे ही रीजंस थे। देखो एक तो वो कॉम्बिनेशन थी मेटाफिजिक्स और मेडिवल हिस्ट्री की, बाकी उसकी मिस्ट्री आज तक लोगों को समझ में नहीं आई कि वो इतनी ज्यादा फेमस क्यों थी, और वो अपने डिटेक्टिव स्टाइल के लिए भी बहुत ज्यादा जानी गई। उस टाइम ये चीजें बहुत चर्चाएं, चर्चाओं में थी। So the correct answer of this question is D. What are some of the positive traits of interviews? यहाँ पर ऑथर ने पॉजिटिव ट्रेट्स क्या बताए इंटरव्यू के? Bring out truth and gives vivid impression of contemporaries, help finding hidden talent, या फिर यूजफुल मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन, या फिर ऑल ऑफ दीज। इंटरव्यू की सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर क्या बताई गई है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताओ। भोली भोली चैप्टर आपका यहाँ पर नहीं है बेटा, बताओ इंटरव्यू की खासियत बताइए। व्हाट इज द खासियत ऑफ इंटरव्यू जो कि आपको यहाँ पर मेंशन करी गई है। वो एक मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन होता है, ये बात भी ट्रू है, है ना। वो लोगों के हिडन टैलेंट बताता है कि एक बंदा कितनी तरीके से चीजों में इन्वॉल्व हो सकता है, जैसे कि अम्बर्टो इको सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। और तीसरा क्या है, bring out the truth and gives vivid, uh, impression of contemporaries. Fine, so ये ऑल टोटल का कॉम्बिनेशन है आपका। सो यहाँ पर आप आंसर क्या करेंगे, डी। फाइन, चलिए अच्छा मुझे फटाफट एक बार कमेंट सेक्शन में आंसर करके बता दो। This is the last question from this chapter. The Interview के राइटर कौन है, who is the writer of the Interview, है ना। और जल्दी से बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके, फिर हम लोग बढ़ते हैं हमारी पोएम्स की तरफ। आधे घंटे में हम सारा कंप्लीट कर देंगे इसको, ठीक है ना। <clears throat> ये लास्ट चैप्टर है आपका फ्लेमिंगो बुक का, Going Places, which is written by A R Barton. This is the story जो कि हमें किसके बारे में बताती है, सोफी लड़की के बारे में बताती है। और सोफी एक टीनेजर लड़की है, तो किस तरीके से जो टीनेजर्स बच्चे होते हैं वो फैंटेसी मेकिंग करते हैं, उन्हें रियलिटी की हार्डशिप्स पता नहीं होती और वो अपनी ही इमेजिनेशन में रहते हैं और वो उस इमेजिनेशन से बाहर नहीं आते। तो यहाँ पे उसी चीज को हाईलाइट किया गया है। अरे वाह, very good, Christopher Sylvester. Fine, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब देखिए यहाँ पर बहुत ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, यहाँ पे मेन कैरेक्टर्स कौन कौन से हैं? Sophie is the main character of the story, वो प्रोटैगनिस्ट भी है स्टोरी की, है ना। <clears throat> आप मुझे बताएंगे सोफी किस, आ, सोफी की फैमिली किस प्रोफेशन से बिलोंग करती है, है ना। मैं आपको बताती हूँ सोफी के सपने क्या क्या थे। वो एक्टर बनना चाहती थी, वो अपना बुटीक खोलना चाहती थी, वो फैशन डिजाइनिंग करना चाहती थी। सोफी की एक दोस्त है जैन, जैंसी, जो उससे बिल्कुल अलग है, वो रियलिटी में जीती है, वो प्रैक्टिकल है, है ना। वो उसको हमेशा बोलती रहती है कि ये जो तुम सपने देखती हो ना, ये उन्हीं के पूरे होते हैं, या तो वो बहुत एक्सपीरियंस्ड होते हैं या फिर पैसे वाले होते हैं, और हमारे पास दोनों में से कुछ भी नहीं है, है ना। सो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सोफी का एक भाई भी है जॉफ, जिसको डेनी कैसी बहुत पसंद है, है ना। इसी वजह से वो डेनी कैसी की झूठी मनगढ़ंत कहानियां उसको बताती है कि डेनी कैसी मुझसे मिलने के लिए आया था, है ना। सोफी के फादर को भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। फादर और जो मेल है, मेल की डोमिनेंस इनके घर में दिखाई गई है। फादर भी बहुत बड़े फैन है, है ना, मैच देखने के, और वो भी डेनी कैसी को देखने के लिए जाते हैं। और मम्मी भी बताई गई है, मम्मी का एक नॉर्मल रोल दिखाया गया है इनके फैमिली में। हाँ, मिडिल क्लास पीपल हैं और बिस्किट फैक्ट्री इनका प्रोफेशन बताया गया है, ठीक है। चलो, so I hope this is quite clear to everybody. Now ये आपका जो मेन कैरेक्टर है वो है सोफी, जॉफ और जैंसी, है ना। इनके फादर की तो दिखाई गई है डोमिनेंस है कि लड़के किस तरीके से बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट किए जाते हैं इनकी फैमिली में, उनकी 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 इनकी कितनी वैल्यू करी जाती है।
क्वेश्चन देखिए, what is the meaning of the word nosy gawky. अब ये मीनिंग बताना है आपको, नोजी और गॉकी का मतलब क्या है। नोजी का मतलब क्या है और गॉकी का मतलब क्या है, जल्दी से बताओ। नोजी मीनिंग इंक्विजिटिव, गॉकी मतलब ऑकवर्ड, नॉइजी और ब्यूटीफुल, नॉइजी और, अ, यूजफुल या फिर नॉइजी और गेनफुल। इसका मीनिंग बताना है आपको। Story going places revolve around whom, ये स्टोरी किसकी है ये भी आपको बताना है। अब बिस्किट फैक्ट्री की स्पेलिंग सही से लिख दीजिएगा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आज पेपर बहुत अच्छे से होगा, आपका रिवीजन हो रहा है, मैं कोशिश करूंगी आप लोगों का सात बजे तक रिवीजन कर, करवा करके, खत्म करवा करके आपको भेज दूं। आप सेशन को लाइक करो फटाफट ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी हमारे साथ यहाँ पर कनेक्ट हो। We want कि यहाँ पर टेन, टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स हमारे साथ यहाँ पर हो। फाइन, चलिए आप ये सोचिए, टीचर्स आपके लिए ऑल टाइम रेडी रहते हैं। आपको पता है मैं रात भर सोई नहीं because I was concern कि कितनी ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए रिविजन, और सुबह सुबह एकदम फ्रेश रिविजन जो होता है वो याद रहता है आप लोगों को। वेरी गुड। नोजी का मतलब है क्यूरियस होना, है ना, जबरदस्ती के सवाल जवाब पोक करना। और गॉकी का मतलब होता है ऑकवर्ड, uh, है ना, अजीब सा, भद्दा सा, अजीब सा। So awkward. So A is the correct answer for this question. और ये जो गोइंग प्लेसेस स्टोरी है वो किसके इर्द गिर्द घूम रही है? वो एक टीनेजर गर्ल सोफी के इर्द गिर्द घूम रही है, उसकी फैमिली के इर्द गिर्द घूम रही है, उसके फ्रेंड्स के इर्द गिर्द घूम रही है। That is it. So I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा सभी लोगों को, है ना। आपका अगर कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे से पूछ सकते हो। आगे बढ़ेंगे हम, लेकिन जाते जाते आप लोग को ये बताते चलूं, अगर आप सीयूईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको हर तरह की काउंसलिंग यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, आइए अब हम आते हैं हमारी पोम्स के ऊपर। जो मेजर मेजर आपकी पांच छह पोम्स हैं उनको हम लोग को कवर करना है। सबसे पहली पोम है माय मदर एट 66, है ना। My mother at 66 is written by Kamala Das, है ना। अच्छा बताओ यहाँ पर किस मैटर को हाईलाइट किया गया है, है ना, कौन सी लाइफ की स्टेज को हाईलाइट किया गया है और इसका कंपैरिजन किससे किया गया है, आंसर करके बताओ। ये इसका थीम फिर मैं आप लोगों को बताती हूँ जल्दी से। कौन सी, कौन सी, आ, कौन सी एज को यहाँ पे हाईलाइट किया गया है और उसके बाद उसका कंट्रास्ट किससे दिखाया गया, फटाफट बताओ एवरीबडी। एजनिंग एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ये बताया गया है। इंसान की जिंदगी में तीन स्टेजेस आती है, एक होता है उसका बचपना, फिर उस, उसका होता है जवानी और फिर उसका आता है बुढ़ापा। बच वेरी गुड, एजनिंग प्रोसेस को यहाँ पर डिफाइन किया गया है। सो, बचपना और जवानी कितनी अलग होती है बुढ़ापे से, ये बताया गया। तो कंट्रास्ट क्या शो किया गया है, बुढ़ापे में क्या होता है, ओल्ड एज में क्या होता है, इंसान कमजोर हो जाता है, वीक हो जाता है, ऊंघता है, उसकी बॉडी में एनर्जी नहीं बचती और चेहरा पेल हो जाता है। वहीं जब इंसान जवान होता है तो वो कितना एनर्जी से भरा हुआ होता है, कितना चार्म होता है उसके ऊपर, कितनी हैप्पीनेस होती है। तो यंग लाइफ में हैप्पीनेस होती है, लेकिन ओल्ड लाइफ में बहुत ज्यादा हैप्पीनेस नहीं होती, ये बताया गया। फाइन। अच्छा, एक और जो बहुत अहम बात यहाँ पर करी गई है वो ये है कि पोएट की जो मदर है आ, उनका कंट्रास्ट दिखाया गया है दो चीजों से, एक तो ट्री प्रिंटिंग से और दूसरा दिखाया गया है मैरी चिल्ड्रन स्पिलिंग अवे से। सो ये दोनों कंट्रास्ट शो करते हैं, ठीक है। सो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो बेसिकली ये पूरा जो प्रोसेस है वो एजिंग के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से जब बुढ़ापा आता है तो इंसान नियर टू डेथ पहुंच जाता है, उसके अंदर बिल्कुल भी एनर्जी नहीं बचती। और रिलेशनशिप भी बताया गया है कि कैसे एज के साथ साथ इंसान का रिलेशनशिप जो होता है वो और स्ट्रांग हो जाता है। अब इंपॉर्टेंट कैरेक्टर कौन कौन है, एक तो ऑथर है, उनकी मदर है, कुछ बच्चे हैं और पेड़ हैं, है ना। चिल्ड्रन और बच्चे किसका सिंबल है? ये सिंबल है यंग एज का, है ना। मदर किसका सिंबल है? मदर वो सिंबल है रिलेशनशिप का, जिनके अंदर बहुत ज्यादा पेन है, और पेन किस चीज को लेकर के है? अपनी मदर से सेपरेशन को लेकर के। ऑथर, ऑथर के अंदर ही बहुत ज्यादा पेन है क्योंकि वो अपनी मदर से जुदा हो रही है, उनको ऐसा फील हो रहा है। क्यों फील हो रहा है ऐसा? क्योंकि उनकी मदर की लास्ट स्टेज ऑफ लाइफ है और उनको लग रहा है कि उनकी मम्मी अब इस दुनिया में नहीं रहेंगी, तो वो उनसे अलग होने वाली है, तो उनको ये दर्द है, राइट। और ऑथर जो है कमला दास जी, उन्होंने ये रियल एक्सपीरियंस के ऊपर अपनी पोएम लिखी है। उनकी मदर के, के बारे में अगर आपको एक्सपीरियंस कुछ बताना है या उनके मदर से कनेक्टेड आपको कुछ बताना है तो आप दो कंपैरिजन दे सकते हो। फटाफट बताओ दो कौन सी चीजें हैं जिससे कंपेयर किया गया है ऑथर की मदर को। एवरीबडी, क्वेश्चन हम लोग करेंगे उसके बाद, <clears throat> पेन ऑफ सेपरेशन, ठीक है। चलिए, शाबाश। Smile and smile and smile, वो हाइड करना दिखा रहा है उनके पेन को। वेरी गुड। देखो, she put that thought out of her mind and smile, laughed heartily, cried bitterly या लुक्ड आउट ऑफ द विंडो। तो उन्होंने उस थॉट को अपने दिमाग से निकाला और फिर कहाँ देखने लगी थी वो? विंडो के बाहर, है ना। ये वाला काम तो उन्होंने बाद में किया, लास्ट में एकदम, जब उन्होंने अपनी मम्मी को देखा और अपना दर्द छुपा रही थी। The poetess says her mother looked pale like a corpse, ghost, malnourished child या फिर अनेमिक पर्सन। तो यहाँ पे उनको किससे कंपेयर किया गया है? कॉर्प्स से। सो दो चीजों से कंपेयर किया गया है, एक तो कॉर्प्स, डेड बॉडी से कंपेयर किया गया है, दूसरा किस चीज से कंपेयर किया गया है? दूसरा कंपेयर किया गया है लेट विंटर्स मून से। फाइन, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। पोएटिक डिवाइसेस में यहाँ पर सिमिली आ रहा है, ashen like that of corpse और late winter moon, as late winter moon. तो एज और लाइक से जहां पे कंपेरिजन करते हो वो सिमिली होता है। मेटाफर किया गया है क्रिएट कहां पर? The merry children spilling and the tree sprinting. यहाँ पर मेटाफर कैसे है? ये यंग एज को डिफाइन कर रहा है, और वैसे ट्री स्प्रिंटिंग में पर्सोनिफिकेशन भी है क्योंकि non human being human being की एक्टिविटी कर रही है, और मेरी चिल्ड्रन स्पिलिंग में इमेजरी भी यूज किया गया है क्योंकि दिखाया जा रहा है बच्चे कैसे खुश होकर के बाहर निकल रहे हैं। एनाफोरा रेपिटेशन ऑफ वर्ड्स देखने के लिए मिल रहा है smile and smile and smile में, तो एनाफोरा यूज हो रहा है। Alliteration repetition of consonant letter in the starting of the words होता है, तो माय मदर, दैट थॉट और I said was see you soon अम्मा, तो सेड सी यू सून जो वर्ड्स हैं वो किससे स्टार्ट हो रहे हैं? एस लेटर से। और जो आपका एस लेटर है, एस लेटर समझते हो ना, जो भी आपका एस लेटर है वो एक कॉन्सोनेंट लेटर है, उसी से वर्ड्स रिपीट हो रहे हैं। सो ये आपकी पोएटिक डिवाइसेस हैं जो यहाँ पर यूज हो रही हैं। I hope this is quite clear to everybody. Fine, चलिए आगे बढ़ते हैं। कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइएगा जल्दी से कि क्या होगा। Keeping quiet is one of the story जो कि पैब्लो नेरुदा ने लिखी है। ये एक एंटी वॉर पोएम है। यहाँ पर पोएट नॉन वायलेंस की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं किसी तरह का वायलेंस मत करो, चाहे वो एनिमल के अगेंस्ट हो और चाहे वो लोग जो गरीब लोग हैं उनके दुख हो, उनको भी वो हरने की बात कर रहे हैं, है ना। सो उन्होंने यहाँ पर गरीब लोगों के दुखों को दिखाया है।
और उस पर वर्क करने के लिए बोला है, और एनिमल्स के टुवर्ड्स हो रही क्रुएल्टी को दिखाया है, उन पर वर्क करने के लिए बोला है, और जो वायलेंस हो रहे हैं उन पर वर्क करने के लिए बोला है। इसके लिए वो कहते हैं सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट करो। सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन से दो चीजें होंगी, आप अपने बारे में सोच पाओगे और आपको ये पता चल पाएगा कि आप क्या कर रहे हो, आप रैशनल हो पाओगे, सही और गलत में डिसीजन ले पाओगे, क्या सही है क्या गलत गलत है उसमें अंदाजा लगा पाओगे। फाइन, आगे देखिए नेक्स्ट स्टोरी में कैरेक्टर कौन कौन है, दो ही मेजर कैरेक्टर हैं आपके। एक तो स्पीकर है, स्पीकर कौन है, the writer of the story Pablo Neruda. Pablo Neruda count करने के लिए बोल रहे हैं बारह तक। आप मुझे बताइए ये बारह किस चीज का सिंबल है, या बारह बारह तक गिनने के लिए वो क्यों बोल रहे हैं, ये बारह क्या डिफाइन कर रहा है, फटाफट बताओ। हाँ, एशन लाइक कॉप्स बोल सकते हो। Speaker narrator of the story जो है वो हमें काउंट करने के लिए बोल रहे हैं ट्वेल्व तक, ताकि हम इंट्रोस्पेक्ट करें कि हम क्या कर रहे हैं, हम शांत रहें और हम एनालाइज कर पाए अपने आप को कि जो हम कर रहे हैं वो सही है या गलत है। लोगों से ही वो काउंट करने के लिए बोल रहे हैं ट्वेल्व। स्पीकर्स जो है वो पीपल से ही कह रहे हैं कि काउंट करो ट्वेल्व तक और कुछ भी जो भी आप गलत कर रहे हो वो ना करो। सो स्पीकर और पीपल दो ही लोग यहाँ पर एज अ कैरेक्टर यूज करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ पर, what does the poet feel in is needed to be at peace. क्या जरूरत है अगर आपको शांत शांत रहना है तो किस चीज की जरूरत है? Meeting with people, talking with people, interaction with people, soul searching. फटाफट बताओ जल्दी से एवरीबॉडी, जल्दी बताओ। सेशन को लाइक करो, मैं चाहती हूँ यहाँ पर टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स हमारे साथ कनेक्ट हो। आप एक बार सेशन को लाइक करोगे सारे के सारे बच्चे जिनका भी पेपर है वो आ जाएंगे, हम फटाफट इसको खत्म करने की कोशिश करेंगे। Very good, very good, very good, हाँ वेरी नाइस। सो यहाँ पर interaction with people, soul searching किसके बारे में बात हो रही है, तो पीस पाने के लिए सोल सर्च की बात कर रहा है वो। सो डी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। According to poet what create barriers, barriers का क्या क्रिएट कर देता है? सो व्हाट क्रिएट बैरियर्स में आप यहां पर लिख सकते हो इंटरेक्शन, रिएक्शन, फाइटिंग या लैंग्वेज। तो क्या चीज है जो बैरियर क्रिएट करती है, जल्दी से बताओ फटाफट, फटाफट बताओ क्या चीज है जो बैरियर क्रिएट करती है, जल्दी से फटाफट जल्दी से एवरीबॉडी। लैंग्वेजेस बैरियर क्रिएट करती हैं, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। सो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, याद रखिएगा। आपको यहाँ पर अगर पोएटिक डिवाइसेस देखने हैं तो आप देख सकते हो एलिट्रेशन यूज हुआ है वी विल काउंट में, सडन स्ट्रेंजनेस में, हिज हर्ट हैंड में। रेपिटेशन यूज हुआ है विदाउट वर्ड का, विदाउट विदाउट वर्ड रिपीट हो रहा है। Symbolism, green wars, war with gases है ना, वॉर विद फायर, यहाँ पे सिंबल यूज हुआ है कि डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, पोल्यूशन फैलाया जा रहा है और लड़ाइयां हो रही हैं। एंटीथेसिस, दो ऑपोजिट वर्ड यूज हुए हैं, काउंट और स्टिल। काउंट का मतलब गिनना और स्टिल का मतलब रुके हुए होना, तो दो ऑपोजिट वर्ड का इस्तेमाल किया जा रहा है। Personification, non living thing living thing का काम करती है तो पर्सोनिफिकेशन होता है। आप देखो यहाँ पर अर्थ पढ़ा रही है, अर्थ क्या कर रही है, पढ़ा रही है। So non living thing living thing का काम करेगी, पर्सोनिफिकेशन हो जाएगा। मेटाफर कहाँ क्रिएट किया गया है, शेड का रेफरेंस दिया जा रहा है प्रोटेक्शन से, है ना। और कौन से शेड की बात कर रहा है, कुछ ना करो तब आप एक साथ होगे, एक साथ होगे, प्रोटेक्टेड होगे। एनजैबमेंट यूज किया गया है। एनजैबमेंट क्या होता है, जब एक ही लाइन कंटिन्यू करती है, दो तीन लाइन कंटिन्यू कर देते हैं वो बिना पंक्चुएशन मार्क के, तो एक लाइन जब कंटिन्यू करती है दूसरी लाइन तक, वो बाद में फुल स्टॉप आ रहा है या पंक्चुएशन मार्क आ रहा होता है, तो उसको आप बोलते हो क्या, एनजैबमेंट। फटाफट समझ में आ गया, मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बता दो। सेशन को लाइक कर दो ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी हमारे साथ यहाँ पर कनेक्ट हो जाएं। एवरीबडी, विस्टास भी हम लोग कवर कर रहे हैं फटाफट। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपका आंट जेनिफर टाइगर है। आंट जेनिफर टाइगर जो पोएम है उसमें जो मैरिड वुमेन है उनकी लाइफ की प्रॉब्लम्स को हाईलाइट किया गया है, जिसमें से एक जो कैरेक्टर यहाँ पे लिया गया है वो आंट जेनिफर है। आंट जेनिफर बाहर से जितनी ज्यादा बंधी हुई हैं उनकी इनर कोर इनर डिजायर्स उतनी ही ज्यादा खुली हैं, है ना, वो फ्री रहना चाहती हैं जस्ट लाइक दी टाइगर्स। तो टाइगर उनकी इनर डिजायर को मेंशन करते हैं, है ना। और बाकी अगर आपसे थीम पूछा जाए तो यहाँ पर प्रॉब्लम्स को हाईलाइट किया गया है मैरिड वुमन की। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आंट जेनिफर टाइगर में स्पीकर है, आंट जेनिफर है, अंकल है और टाइगर्स हैं। स्पीकर आंट जेनिफर के बारे में सब कुछ बता रही हैं। आंट जेनिफर वो वो मैरिड लेडी है जो कि प्रॉब्लम से सफर कर रही हैं। अंकल वो पर्सन है जो कि अपनी डोमिनेंस आंट जेनिफर के ऊपर दिखा रहे हैं और उन्हीं के ही मैरिटल सर्कल में आंट जेनिफर बंधी हुई है और उन्हीं की डोमिनेंस है उनके ऊपर। टाइगर्स वो है जो आंट जेनिफर ने ड्रॉ करे हैं एम्ब्रॉयडरी के तौर पर, है ना, और वहां पर जो एम्ब्रॉयडरी आंट जेनिफर ने बनाई है वो उनकी इनर सोल को डिफाइन कर रही है, राइट। अब देखो क्वेश्चंस देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे कैरेक्टर्स पता चल गए ना। अब बताओ <clears throat> what does echo through her work? Strong resistance uh, to racism and uh, militarism, या फिर her love for poetry, या फिर her passion for essay writing, या फिर her wish to publish her work. अब ये echo through her work यहाँ पर पूछा गया है। जो पोएट हैं एंड एड्रियन रिच, इनके वर्क से क्या दिखाई देता है वो पूछा जा रहा है। सो, फटाफट बताइए एड्रियन रिच का जो वर्क है वो क्या शो करता है। एड्रियन रिच ने जो स्टोरी लिखी है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, फटाफट बताओ जल्दी से। और ये स्टूडेंट्स को ना let let's bring it to ten thousand, है ना, सारे स्टूडेंट्स को फटाफट आप लोग कैसे शेयर करोगे, आपको शेयर करने की जरूरत नहीं भी है, अगर आपके पास आपके फ्रेंड्स को आप शेयर नहीं भी कर रहे हो तो आप सेशन को लाइक कर दो, बाकियों के पास अपने आप पॉपअप पहुंच जाएगा, ठीक है। फटाफट जल्दी से let's bring it to ten thousand. Very good. हाँ, उन्होंने रेसिज्म के अगेंस्ट यहाँ पर हाईलाइट करने की कोशिश करी है। क्या है ये, जेंडर रोल्स को जब डिवाइड कर दिया जाता है तो रेसिज्म ही तो फैलाया जा रहा है। आंट जेनिफर ने किस तरह की आ, मतलब किस तरह का जो इशू है वो इस पोएम में आंट जेनिफर को एड्रेस कर रहा है? Constraint of women, constraint of married life of a woman, या फिर कंस्ट्रेंट ऑफ वुमन, या constraint as a poem. So problems किसकी दिखाई जा रही है? एक मैरिटल वुमन की, है ना, जो, जो शादीशुदा औरत है उसकी लाइफ की प्रॉब्लम्स दिखाई जा रही है। सो बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए एनाफोरा आया है यहाँ पर, repetition of words, they word, word repeat हो रहा है। मेटाफर आ रहा है, टोपास को डिफाइन किया गया है किससे? टाइगर से। एलिट्रेशन आ रहा है, fingers fluttering, F F word repeat हो रहा है। सिनेकडोक आ रहा है, टेरिफाइड हैंड्स, एक सिंपल सा वर्ड आप किसी बड़े कैरेक्टर के लिए यूज करते हो तो आप उसको बोलते हो सिनेकडोक। सो किसी का रेफरेंस, अगर किसी को आप अनदर नेम देते हो तो वो आप सिनेकडोक को कहते हो। सो ये आंट जेनिफर है। पन भी क्रिएट किया गया है क्योंकि आंट जेनिफर का हाथ उनके बगल में पड़ा हुआ है, ये बताया गया है, और आंट जेनिफर वो रिंग के बंधन में बंधी हुई है। सो वो रिंग को एक ट्रैप दिखाया जा रहा है, this is also a fun. Then एक और एलिट्रेशन यूज हो रहा है प्रैंसिंग प्राउड में, दोनों में देखो पी लेटर का रिपीटेशन आ रहा है, आ रहा है ना, समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पोएम है अ थिंग ऑफ ब्यूटी। मुझे जल्दी से बताओ अ थिंग ऑफ ब्यूटी जो है इसके राइटर या पोएट कौन है? Who is the poet of this poem? <clears throat> बाकी मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे बताया गया है ब्यूटी जो है वो एक हेवनली टॉनिक है, है ना, वो एक फाउंटेन है जो कि हेवन से आ रहा है, है ना, और वो जो ब्यूटी है वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में आती है, लाइक सन, मून, ट्रीज, है ना, डैफोडिल्स और uh, लोगों की जो स्टोरीज होती हैं, जो पोम्स होती हैं उससे, है ना। और ये जो ब्यूटीफुल थिंग्स होती हैं वो हमारी सोल को सूद करती हैं, हमें अच्छी नींद देती हैं, अच्छी स्लीप देती हैं, अच्छी सांस देती हैं चैन की, और वो हमारी ज़िंदगी के सारे दुख को दूर कर देती हैं। <coughs> समझ में आ रहा है ना? हाँ, John Keats is the writer of this poem या पोएट ऑफ दिस पोएम। तो आप बताएँगे थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है? थिंग ऑफ ब्यूटी भगवान का दिया हुआ एक ब्लेसिंग है जिसमें बहुत ज्यादा अच्छाइयां हैं, उसके एग्जाम्पल्स दे सकते हो, है ना, और वो किस चीज को दूर कर रही है? वो बुराइयों को दूर कर रही है, दुख को दूर कर रही है, है ना। तो यहाँ पर ये जो छोटा सा एक्सट्रैक्ट है वो एक पोएम, पोएम से लिया गया जिसका नाम है एंडीमियन। वहां पर एक जो एंडीमियन नाम का एक शेफर्ड होता है उसको मून गॉडेस का विजन होता है, और जब उसे मून गॉडेस का विजन होता है ना तो वो उनकी खोज में निकल जाता है। सो किस किस को यहाँ पर हाईलाइट किया गया है? एक तो स्पीकर है जो नरेटर ऑफ द स्टोरी है वो, और दूसरा आपको यहाँ पर जो एज ए कैरेक्टर यूज किया गया है वो सिर्फ एंडीमियन ही है, एक शेफर्ड, और दूसरा मून गॉडेस सिंथिया है, दैट इज इट। देखो यहाँ पर शीप का रेफरेंस किससे है? माउंटेनियस एनिमल से, ह्यूमन बीइंग से, हार्मलेस क्रिएचर से, या फिर हेवेंस ब्रिंग से। सो फटाफट आंसर करके बताइए शीप कौन है। और दूसरा क्वेश्चन है what is sprout a shady boon? Shady boon for sheep कौन क्रिएट कर रहा है? Human beings, creepers, trees and trees new and young, या फिर ट्रीज ओल्ड एंड यंग? फटाफट बताओ।
Very good. सो यहाँ पर शीप का रेफरेंस दिया गया है ह्यूमन बीइंग से, और दूसरा स्प्राउट शेडी बून शीप के लिए कौन, कौन, अ, बना रहा है, वो ट्रीज बना रहे हैं, है ना। बावर क्वाइट वही तो क्रिएट कर रहे हैं, शेडी बून वही तो क्रिएट कर रहे हैं, कौन, old and new trees. So the correct answer of this question is D. अच्छा मुझे बताओ यहाँ पर कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज हुई है, ट्रीज ओल्ड एंड यंग, कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज करी गई है ट्रीज ओल्ड एंड यंग में? ट्रीज ओल्ड एंड यंग में कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज करी गई है, जल्दी से बताओ। ट्रीज ओल्ड एंड यंग में कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज करी गई है, जल्दी से बताओ क्या यूज करी गई है? एंटीथेसिस, ठीक है ना, दो opposite words old and young. Alliteration आ रहा है, एस और एस का रिपीटेशन देख लो, sleep full of, uh, sweet dreams, metaphor create किया गया है, मेटाफर में क्या क्रिएट किया गया है वो भी आप देख सकते हो। अ, अ बावर क्वाइट है ना, अ फ्लावरी बैंड, ठीक है, और अ फाउंटेन, अ, हेवेंस ब्रिंक से आने वाला, ये सब मेटाफर है क्योंकि ये सब थिंग ऑफ ब्यूटी को डिफाइन कर रहे हैं। एनाफोरा रेपिटेशन होता है तो ऑफ नोबल नेचर्स और ऑफ द अनहेल्दी, तो ऑफ वर्ड का रेपिटेशन हो रहा है, this is what, this is, uh, आपका एनाफोरा। इमेजरी, इमेजरी में इमेजिन करवाता है कि कैसे देखो, uh, हेवेंस ब्रिंक से फाउंटेन निकल रहा है, ये पोएट इमेजिन करवा रहा है। मस्क रोजेस कैसी प्यारी प्यारी खुशबू दे रहे हैं, ये वो इमेजिन करवा रहा है, है ना, कैसे हम लोग फ्लावरी बैंड बुन रहे हैं, वो इमेजरी है, इमेजिन करवा रहा है। इन्वर्जन जहां पर हम सीधी बात ना करके उल्टी बात करते हैं, जैसे कि मैंने अगर बोल दिया, अ, तुम अच्छे हो या फिर अच्छे हो तुम, तो तुम अच्छे हो ये सही सेंटेंस है, अच्छे हो तुम ये उल्टा करके मैंने बोला है, तो ये इन्वर्जन है। सो वी ऑल आर रेथिंग ना बोल करके आर वी रेथिंग बोल रहा है यहाँ पे, वी आर रेथिंग ना बोल करके आर वी रेथिंग बोल रहा है, ये इन्वर्जन है। नेक्स्ट देखिए एंटीथेसिस ऑपोजिट वर्ड्स होते हैं, तो ओल्ड एंड यंग में एंटीथेसिस यूज हुआ है। अब हम लोग जाएंगे लास्ट पोएम पे, और लास्ट पोएम है रोड साइड स्टैंड। आप मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइए अ रोड साइड, साइड स्टैंड किसने लिखी है, पोएट कौन है रोड साइड स्टैंड के, और यहाँ पर किसके दुखों को दिखाया गया है, रूरल पीपल के, जो, अ, कंट्री के किनारे एक रोड साइड स्टैंड लगा लेते हैं, गरीब हैं वो, उनके पास पैसा नहीं है, उन लोगों के पास ढंग के सोर्सेज नहीं है, बट वो अपनी जिंदगी को जैसे तैसे करके क्या कर रहे हैं, जी रहे हैं, चला रहे हैं। फाइन, समझ में आ रही है? Great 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 great, ठीक है, जल्दी फटाफट से आंसर करके बताइए, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। फाइन, अब ये जितने भी गरीब लोग हैं ये उम्मीद लगा रहे हैं अमीर लोगों से, पैसे वाले लोगों से, सिटी के लोगों से, लेकिन वो इनकी मदद करने नहीं आ रहे क्योंकि वो लालची हैं और वो मतलबी हैं, वो तो इनके बारे में सोचते तक नहीं है, है ना। और ग्रीडी गुड डूअर्स किन्हें बोल रहे हैं कि जो इनके पास आता है वो फायदे के लिए आता है, तो वो पॉलिटिशियंस को बोला जा रहा है। फाइन, सो पोएट इनकी जो डिजायर है उसको चाइल्डिश लॉन्गिंग बोलते हैं, क्योंकि ये लोग सोचते हैं कि सिटी लोग इनकी मदद करेंगे बट वो लोग अच्छे नहीं हैं तो वो इनकी मदद नहीं करेंगे, और इसी वजह से इनकी जो डिमांड है, जो डिजायर है वो व्यर्थ है, वेस्ट है, क्योंकि उससे कुछ भी फायदा होने वाला नहीं है। नेक्स्ट देखो, <clears throat> ठीक है, अब यहाँ पर दो कैरेक्टर्स हैं, पहला तो आपको नरेटर याद रखने हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, और दूसरा एक गरीब किसान याद रखना है जिसका रोड साइड स्टैंड है, जो वाइल्ड बेरीज और पंपकिन जैसी चीजें भेज रहा है रोड साइड स्टैंड पे, और उन्हीं की प्रॉब्लम्स को यहाँ पे हाईलाइट किया गया। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया है, कह रहा है what is the poet calls to polish traffic. Polish traffic, polish traffic से पोएट क्या कहना चाहते हैं? वो एडमायर करें रोड साइड स्टैंड को, वो इनडिफरेंट रहे, he condemns this uh, indifferent attitude of the city folk and feels the pain of uh, the rural folk. तो यहाँ पे बोला जा रहा है पोएट क्या कह रहे हैं पोलिश ट्रैफिक से जो पास से गुजर रहा है, कि वो रोड साइड स्टैंड को एडमायर करे, वो उसके साथ इनडिफरेंट है, या फिर वो उनके ऊपर क्रिटिक कर रहे हैं कि वो लोग इतना मोनोटोनस क्यों रहते हैं इस चीज को लेकर के। हाँ, सो वेरी गुड, वो टॉन्ट मार रहे हैं, so C is the correct answer. Why did a stopping car react? अगर स्टॉपिंग कार रुकती भी है तो वो रिएक्ट क्यों करती है? पॉइंट आउट करने के लिए, रॉन्गली एन और एस मार्क्स खरीदने के लिए, कुछ अप्रिशिएट करने के लिए हार्डवर्क, या फिर सूद करने के लिए इनको? बताओ जल्दी से, फटाफट जल्दी। वेरी नाइस, वेरी नाइस। नहीं नहीं, हाँ नहीं, डी नहीं होगा बेटा, सी होगा, सी है ना। एडमायर करते हैं इसको, ये तो वो बोल ही नहीं रहे ना, वो तो टॉन्ट मार रहे हैं कि कितना गंदा एटीट्यूड है, तुम लोग को ऐसा नहीं करना चाहिए, और रूरल फोक के पेन को आपको समझना चाहिए। हाँ, तो ये हो जाएगा कि वो पॉइंट आउट कर रहे हैं कि किस तरीके से लोग आते हैं और टॉन्ट मार करके चले जाते हैं। सो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका ए। फाइन, चलिए, सो ये तो हो गया क्लियर। अगर लिटरेरी डिवाइसेस देखते हैं तो ट्रांसफर्ड एपिथेट है। ट्रांसफर्ड एपिथेट आपका एडजेक्टिव होता है जो एक ऐसे नाउन को क्वालिफाई कर रहा होता है जो कि उसके पास वाले नाउन को क्वालिफाई ना करके किसी दूसरे नाउन के बारे में बता रहा है। जैसे पॉलिश ट्रैफिक, पॉलिश्ड लोगों की बात कर रहा है जो पैसे वाले लोग हैं, ट्रैफिक की बात नहीं कर रहा। सेल्फिश कार में कार सेल्फिश नहीं हो सकती, ये किसी लालची लोगों की बात करी जा रही है जैसे पॉलिटिशियंस वगैरह। रोड साइड स्टैंड भीख मांग रहा है, <clears throat> ये आपका एक पर्सोनिफिकेशन है, non living thing living thing की एक्टिविटी कर रहा है। और खाली अगर पैथेटिकली प्लेड आ जाएगा तो वो आपका एलिट्रेशन हो जाएगा। मेटाफर ट्रस्टिंग सॉरो किसको बोला गया है? गरीब लोगों को, तो ये मेटाफर है। ऑक्सीमोरॉन और एलिट्रेशन यूज हो रहा है ग्रीडी गुड डूअर्स में और बेनिफिसेंट बीस्ट ऑफ प्रे में। ग्रीडी लालची, गुड डूअर्स पॉजिटिव वर्ड है, बेनिफिसेंट पॉजिटिव वर्ड है, बीस्ट ऑफ प्रे आपका नेगेटिव वर्ड है, है ना। तो ये दोनों ऑपोजिट वर्ड्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। और साथ ही साथ में याद रखिएगा एलिट्रेशन कैसे यूज हो रहा है, क्योंकि जो वर्ड है यहाँ पे भी जी आ रहा है, यहाँ पे भी जी आ रहा है, यहाँ पे भी बी आ रहा है, यहाँ पे भी बी आ रहा है। So this is alliteration also. I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बता दो कि yes ma'am this much is clear.
कोई डाउट है तो आप लोग का पूछ लेना, है ना, रिवीजन कर रहे हो फटाफट। देखो आगे कंक्लूजन। अब थर्ड लेवल स्टोरी का अगर आप लोगों को पूछा जाए कि राइटर कौन है तो जैक फिनी है। थर्ड लेवल आपको क्या बता रही है? थर्ड लेवल आपको बता रही है कि कैसे modern world full of insecurities है और लोग उससे बचने के लिए किस किस तरह का एस्केपिज्म ढूंढ, ढूंढते हैं। तो थर्ड लेवल भी एक तरह का एस्केपिज्म है चार्ली के मेंटल डिप्रेशन से बचने के लिए, राइट। अच्छा आगे जाइए, इसमें कैरेक्टर कौन है? चार्ली है जो main character of the story है, सैम है जो कि साइकियाट्रिस्ट भी है, उसका दोस्त भी है, उसके दिमाग का इलाज भी कर रहा है, लूसा उसकी वाइफ है जो यहाँ पर दिखाया गया है कि वो थोड़ी सी शूड और कनिंग नेचर की है, उसको लगता है कि उसका पति पागल हो गया है जो वो थर्ड लेवल को ढूंढ रहा है। देखो लेसन का थीम क्या है? What is the theme of the lesson? Human tendency of escapism because of the harsh realities of present, time travelling, theory of escapism या फिर dialogue between patient and psychiatrist. बताइए फटाफट बताओ चलिए इसे। <clears throat> अनसीन पैसेज, आप सुबह सुबह आपको अनसीन पैसेज नहीं पढ़ना, बस मैं आपको एक चीज थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगी। जब आप एग्जाम में जा रहे हो तो आप अपना राइटिंग सेक्शन पहले अटेम्प्ट करना, दूसरा राइटिंग सेक्शन सॉरी सबसे पहले अपना रीडिंग सेक्शन अटेम्प्ट करना और सबसे पहले पैराग्राफ को पढ़ना, फिर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, है ना। अगर आप लोगों को पैराग्राफ पढ़ने की आदत है तो पहले पैराग्राफ पढ़ना फिर आंसर करना, आपको ईजी लगेगा करना वो। Very good, human tendency of escapism of harsh reality, so A is the correct answer. Next देखिए, स्टोरी की शुरुआत कैसे हुई? जोवियल मैनर में, अग्रेसिव मैनर में, हैप्पी मैनर में या सीरियस मैनर में? सीरियस मैनर में हुई है कि सब कहते हैं कि वहां पर दो लेवल है लेकिन चार्ली कहता है थ्री, तो यहाँ पर एक सीरियस मैनर में इसको स्टार्ट किया गया। So D is the correct answer. Next देखिए, <clears throat> अगला चैप्टर है आपका कालकी का लिखा हुआ टाइगर किंग। टाइगर किंग एक तरह की आयरनी है जिसमें यह बताया गया है कि जो टाइगर का राजा है उसको मारने वाला भी एक टाइगर ही है। <clears throat> फाइन। सो यहाँ पर जो हमारे राइटर हैं वो उन लोगों के ऊपर टॉन्ट कर रहे हैं जो लोग पैसे वाले हैं और पैसे की आड़ में वो कुछ भी गलत करते हैं और ओवर पार करते हैं दूसरों को, वो कितना गलत करते हैं, है ना। यहाँ पे वो इकोलॉजिकल बैलेंस को भी क्रिएट करने की बात कर रहे हैं और वो ये भी बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो जानवर होते हैं वो भी एक लिविंग क्रिएचर होते हैं और उन्हें अपने फायदे के लिए मारना नहीं चाहिए, है ना। और कोई भी डेस्टिनी को बदल नहीं सकता, जो उसकी किस्मत में लिखा है वो तो होना ही है। अब यहाँ पे कैरेक्टर कौन कौन है? राजा है जिनके अलग अलग नाम है, जैसे जिलानी जंग जंग बहादुर, है ना, सत्य व्यहरा समहरी, है ना, खिलेदार मेजर, ये सब उनके नाम है। क्राउन प्रिंस को बचपन में दिखाया गया, जब वो दस दिन के थे तो उनके लिए प्रोफेसी करी गई थी, है ना। और क्या है, और यहाँ पर एक चीफ एस्ट्रोलॉजर भी हैं जिन्होंने प्रोफेसी करी थी उस दस दिन के बच्चे के लिए किसी एक टाइगर मारेगा। फिर एक दुरई है जो कि चीफ लीडर है तमिल का, और एक दुरई सैनी भी है जिसको डायमंड रिंग्स भिजवाई हैं।
किसने? राजा ने, 50 डायमंड रिंग्स। और एक ब्रिटिश हाई रैंकिंग ऑफिसर भी है जो टाइगर का हंट करने के लिए आया है, कहाँ? प्रतिबंधापुरम में। और दीवान भी है यहाँ पर जो, अ, बूटलिकर बताए गए हैं राजा के, और नौकरी के डर से वो उनका हर काम करने के लिए तैयार है, उनके गलत को भी सही मानने के लिए तैयार है। सो दीवान is a chief administrative office of Maharaja. Fine, चलिए फिर दुराई साइनी के बारे में तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, पाँच, अ, पचास रिंग देनी पड़ी थी अपने किंगडम को बचाने के लिए, दुराई सानी को उन्होंने, उन्होंने दी थी राजा ने, जो लगभग 3 लाख के आसपास की कॉस्ट की थी। अब क्वेश्चन देखिए बहुत ध्यान से, जल्दी से फटाफट। How did the king challenge the prediction of the astrologer? King ने एस्ट्रोलॉजर की प्रेडिक्शन को कैसे चैलेंज किया? By killing the first tiger, by killing the 100 tiger, या by killing all the tigers in the state, या फिर नन? बताओ जल्दी से। किंग ने चैलेंज कैसे किया एस्ट्रोलॉजर को? पहला टाइगर मार के, सौवां टाइगर मार के, अपने स्टेट के सारे टाइगर मार के, या नन? बताओ। हाँ, 3 लाख की थी, वेरी गुड। जल्दी से बताइए। दो चैप्टर, चार चैप्टर्स और बचे हुए हैं, उनका रिवीजन फटाफट करेंगे, देन इट इज एंड। ठीक है, बाकी आप लोग अपना पेपर अच्छे से दीजिएगा, आराम से आप लोग अपना पेपर दे लेंगे, बहुत अच्छा आपका पेपर होने वाला है, बस थोड़ा सा टेंशन फ्री होकर के करिएगा। सौवां टाइगर नहीं, जब पहला टाइगर मारा था तब चैलेंज किया था कि अब बताओ, तो फिर एस्ट्रोलॉजर कहता है जैसे 99 टाइगर्स और मार लोगे, सौवे से अवेयर रहना। सो यहाँ पे आपका आंसर जो होगा वो होगा ए, है ना। तो चैलेंज फर्स्ट टाइगर को मारने के बाद किया था। What, uh, when did the prince marry? Prince ने शादी कब करी? At the age of 20 when he killed the first tiger, या फिर after killing all the tigers in the state, या फिर नन। तो प्रिंस ने शादी कब करी थी, किस एज पर शादी करी थी, ये बताइए। At what time prince married? Prince ने कब शादी करी बताओ। <clears throat> बस बस हो गया खत्म। जब अपने स्टेट के टाइगर्स मर गए थे तभी तो दूसरे स्टेट के टाइगर्स ढूँढने के लिए इन्होंने शादी करी थी। सो आंसर क्या हो जाएगा? जब इनके यहाँ के टाइगर्स खत्म हो गए थे, सी। फाइन, चलिए नेक्स्ट है journey to the end of the earth. इस चैप्टर को लिखा है तिशानी दोषी ने। वो यहाँ पे बताती हैं कि देखो क्लाइमेट चेंजेस बहुत गंदा इंपैक्ट डालते हैं अर्थ के ऊपर, और अगर आपको अर्थ के बारे में और जानना है तो आप एंटार्क्टिका जाइए, जहाँ पर वर्ल्ड का प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर सब स्टोर है। सो यही इस चैप्टर का थीम है कि एंटार्क्टिका में आपको एक वेकअप कॉल मिल जाएगा कि हमारा प्लैनेट खतरे में है और उसको और हेल्दी प्लैनेट कैसे बनाया जाए। फाइन, अच्छा अब अगर कैरेक्टर के बारे में बात करेंगे तो तिशानी, अ, दोषी यहाँ पर जो है, अ, नरेटर है स्टोरी की, और इन्होंने ही पूरी वॉयज कंप्लीट करी है। एक प्रोफेसर है, प्रोफेसर ओटो लिडेनब्रॉक, जो कि बहुत, अ, हॉट टेम्पर्ड जियोलॉजिस्ट हैं और उनके थॉट्स भी बहुत रेडिकल हैं। एक्सेल भी एक बंदा है यहाँ पर जो लिडेनब्रॉक्स का नेफ्यू है, एक यंग स्टूडेंट भी है जो तिशानी दोषी के साथ उस, वो, वो जो जर्नी है उस पर गया हुआ है। हैंस जेल्की भी है यहाँ पर जो कि आइसलैंडिक, अ, एडर डक हंटर है, जो कि हायर करते हैं, अ, मतलब जो हायर किया जाता है, मतलब देखो ये जो पर्सन है ना, ये जो पर्सन है ना, ये हायर किया गया है किसके द्वारा? इनके द्वारा, राइट, ताकि ये इनकी मदद कर सके कहाँ पर? एंटार्क्टिका में, राइट। अब देखो क्वेश्चन देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। What does the lesson revolve around? ये कहानी किसके अराउंड रिवॉल्व करती है? Around the world, tourism, children and their tour, या फिर the world most preserve place Antarctica. So आप बोलोगे एंटार्क्टिका। अच्छा मुझे बताओ, पहले एंटार्क्टिका और इंडिया सेम लैंडमास को शेयर करते थे और वो एक सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था। उस सुपर कॉन्टिनेंट का नाम क्या है, जल्दी से बताओ। What is the name of that super continent? Why, अब ये इसका आंसर तो पता चल गया ना, यहाँ पे एंटार्क्टिका के बारे में बताया गया। Why is a visit to Antarctica important to understand the effect of global warming? Antarctica की विजिट क्यों जरूरी है ग्लोबल वार्मिंग को समझने के लिए? Because here one can see quickly melting glaciers and collapsing ice, because it is filled with snow, because it is, uh, away from urban rush, या फिर नन। तो क्या आंसर हो सकता है? एंटार्क्टिका एक इंपॉर्टेंट फीचर कैसे हो सकता है ग्लोबल वार्मिंग का, बताइए। गोंडवाना, करेक्ट, वो 650 मिलियन साल पहले एग्जिस्ट करता था, है ना। चलिए, हाँ Gondwana, very good, very nice, very great, very great. चलो फटाफट इसका आंसर दो। एंटार्क्टिका की विजिट इंपॉर्टेंट क्यों है ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट समझने के लिए, जल्दी से बताओ। वेरी गुड, क्योंकि वहां पर ग्लेशियर्स मेल्ट कर रहे हैं और, अ, कोलैप्सिंग ऑफ आइस बहुत तेजी से हो रहा है, राइट। सो इस वजह से आप वहां पर इजीली पता लगा सकते हो कि किस तरह का इफेक्ट ग्लोबल वार्मिंग पे दिखाई देता है। अच्छा मुझे ये बताओ, आप लोगों का जो पेपर सेंटर है वो काफी दूर है क्या? है पेपर के लिए आपका सेंटर थोड़ा दूर पड़ा हुआ है क्या? आपको, आपको टाइम लगेगा जाने में? कितने बजे तक आपको घर से निकलना है मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं उस हिसाब से फिर आपके सेशन को खत्म करवा दूंगी। I have important questions also, question मैं बता दूंगी, आप उसको पढ़ लेना। कितना टाइम लगेगा आपको, कितने बजे तक तैयार होकर के निकलना है, फटाफट बताओ, जल्दी बताओ कितने बजे तक आप लोग को निकलना है, कितने बजे तक निकलना है आप लोग को यहाँ से? 3 किलोमीटर तो बहुत ज्यादा हो गया, 8:30 तक निकलना है, 7:30 तक, ठीक है। तो हम लोग फटाफट इसको कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आप लोग निकल जाओ। 9 बजे तक निकलना है तो फिर तो बहुत टाइम है आप लोग के पास अभी, 9:30 आराम से, टाइम ही टाइम है। जो क्वेश्चंस बता दूंगी आप लोग पढ़ लेना। देखो द एनिमी जो आपका चैप्टर है, दिस इज, uh, अनदर चैप्टर जो आपका, uh, वेस्टास से आ रहा है, इसको लिखा है पी एस बक ने, और यहाँ पर हमें बताया गया है कि लव और कंपैशन कैसे आपको एक अच्छे इंसान बना सकते हैं, और आप प्रीजुडिस मतलब एक स्पेशल टाइप की जो रेसिज्म है और एक स्पेशल टाइप का जो चीज़ है किसी चीज़ की लाइकिंग को किससे अगेंस्ट में उसके जा सकते हो और कुछ बेटर कर सकते हो, राइट। सो, uh, यहाँ पर आपको बताया गया है कि कैसे आप, अ, हर तरह के नेगेटिव थॉट से बाहर निकल करके और लविंग और कंपैशनेट होकर के किसी भी इंसान के साथ अच्छा कर सकते हो, और ह्यूमैनिटी इज अबव ऑल ये भी बताया गया। नाउ यहाँ पे कैरेक्टर्स कौन कौन से हैं? डॉक्टर सडाओ हैं जो कि एक डॉक्टर हैं, जापानीज डॉक्टर। हैना उनकी वाइफ है जो उनको सपोर्ट करती है ट्रीट करने में अमेरिकन सोल्जर को। टॉम एक अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वॉर है जो कि डॉक्टर सडाओ के घर पर पहुंच गया है और गोली खाया हुआ है और इसी को ही ट्रीट कर रहे हैं डॉक्टर। एक ओल्ड जनरल है जिसको एक बार हार्ट अटैक आ चुका है, अगर दोबारा हार्ट अटैक आएगा तो ये मर जाएगा। ये डॉक्टर सडाओ पे बहुत ज्यादा विश्वास करता है, डॉक्टर सडाओ इसका ट्रीटमेंट करेंगे। गार्डनर, यूमी और कुक ये सब सर्वेंट्स हैं किसके घर के? डॉक्टर सडाओ के। सबसे पुराना गार्डनर है, यूमी बच्चों का ख्याल रखती है और सडाओ के फादर का भी जिक्र किया गया है इस चैप्टर में। डॉक्टर सडाओ के फादर कौन थे? डॉक्टर सदाओ के फादर को बताया गया कि वो एक्सट्रीम लेवल के पेट्रियोटिक पर्सनालिटी थे और वो ज़मीनी तरह से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए थे और वो बहुत ही ज़्यादा कनेक्टेड थे अपने रूट्स से। सो वो उनकी सोने का तरीका, उनके लिविंग स्टाइल को आप देख करके समझ सकते हो कि वो कितना कनेक्टेड थे अपने रूट्स से। पहला क्वेश्चन कह रहा है why did the servant leave doctor's house? Servant ने डॉक्टर का घर क्यों छोड़ दिया? बिकॉज ही वॉज वुंडेड, वो जख्मी था। बिकॉज ही वॉज डर्टी, वो डर्टी था। Because he was an American soldier and they didn't like him, या फिर ऑल। सो सर्वेंट्स ने डॉक्टर का हाउस इसलिए छोड़ा था क्योंकि वो एक अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वॉर था। Where did doctor find American soldier? कहाँ मिला था अमेरिकन सोल्जर उनको? पार्क में, बैटलफील्ड में, घर के बाहर या फिर नन। सो आप बोलेंगे उनके घर के बाहर। फाइन, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये आंसर करके बता दीजिए, जब डॉक्टर सडाओ कंफ्यूजन में थे तो उन्होंने प्रेफरेंस किस चीज को दिया? आपने डॉक्टर होने की ड्यूटी को निभाया उन्होंने, या फिर उन्होंने उन्होंने एक पेट्रियट होने की ड्यूटी को निभाया? कौन सा फर्ज था जो उन्होंने पहले कंप्लीट किया था? डॉक्टर की ड्यूटी को कंप्लीट किया था या पेट्रियट होने की ड्यूटी को कंप्लीट किया था? फटाफट बताओ जल्दी से, फिर हम लोग अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। On the face of it 7:15 तक खत्म कर देंगे क्लास को, क्वेश्चंस बता करके इंपॉर्टेंट। और कुछ पूछना होगा आप लोगों को तो आप लोग मुझसे पूछ लोगे। हाँ, डॉक्टर होने की ड्यूटी को उन्होंने निभाया। नेक्स्ट देखो, on the face of it chapter आपका सुसान हिल ने लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको बताया जाता है, एक इंपॉर्टेंट लेसन दिया जाता है कि हमारा जो भी अपीयरेंस है उस पर हमें एम्बेरस फील नहीं करना चाहिए, क्योंकि भगवान हमें जो भी देते हैं वो बहुत सोच समझ करके देते हैं and we should be proud of that. हमें उसी में ही खुश रहना चाहिए और हमें अपने थॉट्स को प्रेफरेंस देनी चाहिए, ना कि दूसरे के थॉट्स को कि कोई हमारे बारे में क्या सोचता है। अगर हम हमारे थॉट को अच्छा रखेंगे तो हमें किसी के भी थॉट जो है वो नेगेटिव फील नहीं करवा सकते। तो हमें ज़िंदगी में ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहिए। यहाँ पर आपको दो कैरेक्टर मिल रहे हैं, मिस्टर लैम और डेरी। मिस्टर लैम जो है उनका एक पैर टिन का है, वो एक युद्ध में अपना पैर गंवा चुके हैं और उनको सब लोग लेमी लैम चढ़ाते हैं। क्या चढ़ाते हैं? लेमी लैम, ठीक है ना। और लेकिन फिर भी वो पॉजिटिव रहते हैं, वो ऑप्टिमिस्टिक पर्सनालिटी है और उनका कोई दोस्त नहीं है, लेकिन वो सबको अपना दोस्त मानते हैं और सबके साथ फ्रेंडली तरीके से रहते हैं। सो वो उनको बताया गया कि उनकी थॉट प्रोसेसिंग कितनी अच्छी है। वहीं डेरी का आधा फेस जला हुआ है, उसके फेस पर एसिड गिर गया था, इसी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव रहता है क्योंकि उसे वो बिल्कुल पसंद नहीं। लोग उसके बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं, लोग उसे भद्दा बोलते हैं और लोग उसको प्यार भी नहीं करते क्योंकि लोगों को ये लगता है कि ऐसे चेहरे को सिर्फ मम्मियाँ ही प्यार कर सकती हैं और कोई नहीं।
राइट? और यही क्योंकि दोनों ही फिजिकल इम्पेयरमेंट से गुजर रहे हैं, this is the only reason कि ये दोनों सेम तरह का पेन सफर कर रहे थे, फिजिकल इम्पेयरमेंट से दोनों, अ, ग्रसित हैं, इसी वजह से ये दोनों एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज हो पाते हैं और एक दूसरे के साथ बॉन्ड शेयर कर पाते हैं। Fine, I hope this is quite clear to everybody. Question देख लेंगे हम लोग यहाँ पर, देखिए जल्दी से क्या लिखा हुआ है। How did Mister Lamb pick apples? Mister Lamb apples कैसे पिक करते हैं? Bending down, with the help of the servant, with the help of the children, या फिर लैडर और स्टिक की हेल्प से। तो मिस्टर लैम ने एप्पल्स को कैसे पिक किया आपको ये बताना है। फाइन। और फिर पूछा गया है how did Mister Lamb use apple? Mister Lamb ने एप्पल्स को किस तरह से यूज किया? जैम बनाने में, पिकल बनाने में, पैसा कमाने में, या फिर ही used to make jelly with them, या फिर वो जेली बनाते थे। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोनों का ही आंसर करके बताइए, फर्स्ट का भी और सेकंड का भी, एवरीबडी। हाँ, मिस्टर लैम ने लैडर को यूज किया था with the help of a stick. Second वाले का बताइए, मिस्टर लैम क्या बनाते हैं एप्पल से? क्वेश्चन नंबर लिख दीजिए जल्दी से। वेरी गुड, वेरी गुड। तो मिस्टर लैम एप्पल्स का इस्तेमाल करते हैं उसे जेली बनाने के लिए। So the correct answer of this question is D. चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है आपका memories of childhood. Memories of childhood autobiographies है और दोनों ही ऑटोबायोग्राफीज में, अ, दो फीमेल्स हैं, एक जिटकालासा है और दूसरी है बामा। जिटकालासा और बामा दोनों ही सोशल डिस्क्रिमिनेशन का शिकार हुई। जिटकालासा रेशियल, अ, डिस्क्रिमिनेशन सफर कर रही हैं या फेस कर रही हैं, और जो बामा है वो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रही हैं। दोनों ही अपने बचपन को याद कर रही हैं और बचपन की स्टोरीज बता रही हैं कि किस तरीके से उनकी बचपनी में ही उनको ये रियलाइजेशन हो गया कि वो सोशल डिस्क्रिमिनेशन का शिकार हैं। जब, अ, जिटकालासा छोटी सी थी तो उनको एक स्कूल में भेज दिया गया। वो एक, अ, अमेरिकन इंडियन थी, तो उनको जो बाकी अमेरिकन थे वो बहुत बुरी तरीके से डील करते थे या ली-, मतलब उनका, उन, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। उनको अपना ट्रेडिशन छोड़ना पड़ा था, उनके हिसाब से कपड़े पहनने पड़े थे, उन्हें ब्रेकफास्ट टेबल के रूल समझ में नहीं आते थे, जिसकी वजह से उन्हें बहुत एम्बेरसमेंट हुआ। और सबसे गंदा जो सी-, सीन उनके साथ हुआ था वो ये था कि उन्हें, आ, उनकी दोस्त ने बताया कि तुम्हारे बाल काट दिए जाएँगे, और उन्होंने बहुत रिबेल करने की कोशिश करी। जब उनके बाल काट दिए गए ना तो उनकी अंदर आत्मा पूरी तरीके से टूट गई थी। बामा बहुत खुश हैप्पी गोइंग चाइल्ड दिखाई गई हैं। उनके बारे में दिखाया गया कि जब वो स्कूल से लौटती थी तो स्कूल से वापस आने में सिर्फ दस मिनट का रास्ता था, लेकिन वो रास्ते की मजेदार चीजों को देखती हुई आती थी, तो उनको 45 से 50 मिनट लग जाते थे, है ना। तो बामा को एक दिन पता चलता है कि वो तमिल दलित हैं और उनकी कास्ट का एक आदमी किसी को स्ट्रिंग से पकड़ करके सामान दे रहा है। तो जब बामा उनसे पूछती हैं कि ये क्या है भैया, तो उनके भैया उनको बताते हैं कि हम लोग तमिल दलित हैं और हमारे साथ कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है, अनटचेबिलिटी वाली फीलिंग लोग रखते हैं। तो बामा ने उससे बाहर आने के लिए क्या किया, उनके भाई ने उनको सजेस्ट किया पढ़ो लिखो और टॉप करो, तभी तुम सोशल डिस्क्रिमिनेशन के शिकार से बच सकती हो। तो उन्होंने अपने क्लास थर्ड में टॉप किया था, है ना। सो, इस चैप्टर में हमें दो चीज़ें दिखाई गई हैं। पहले तो किस तरीके से सोशल डिस्क्रिमिनेशन होता है, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन, कैसे दोनों लड़कियों ने फेस किया ये डिस्क्रिमिनेशन, और दूसरा इस डिस्क्रिमिनेशन के लिए उन्होंने कैसे आवाज़ उठाई, कैसे रिबल किया। बड़े होकर के जिटकाला सा ने बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे अपने स्कूल के अगेंस्ट, और बामा ने भी बहुत सारी स्टोरीज लिखी जो कि अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन थी, राइट। तो दो ही कैरेक्टर्स हैं इसमें, याद रखना, बामा और जिटकाला सा। ठीक, अब क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, what did the cutting of hair, long hair of Zitkala Sa symbolise? Cutting of long hair क्या दिखाता है? Subjection to rulers, her wish to dominate, her wish to get justice, या फिर her wish to look modern. Long hair, cutting of long hair क्या डिफाइन कर रहा है? Subjection to rulers, her wish to dominate, her wish to get justice, या फिर her wish to look modern. Zitkala Sa जो ये वर्ड यूज कर रही हैं, जल्दी से बताओ फटाफट, जल्दी। जिटकाला सा की फ्रेंड का नेम था जुडविन, जुडविन, जुडविन नाम था। उन्होंने ही उनको बताया था कि तुम्हारे बाल काटे जाने वाले। हाँ, वो यहाँ पर हाईलाइट करना चाहती हैं कि रूलर्स ने उनके साथ क्या किया, है ना। So cutting of my long hair word को उन्होंने इसलिए यूज किया क्योंकि she is just want to show that how were the rulers. So the correct answer of this question is A, कि उन्हें बड़े बड़े बालों को काटना पड़ गया, मतलब उन कटवा दिए उन्होंने। बामा के ब्रदर कौन है? A boy, a young boy, a nun या फिर नन। क्या बामा के ब्रदर का नेम मेंशन है या नहीं है? फटाफट बताओ।
ऐसा कुछ मेंशन नहीं है बेटा, रिप्लाई को बॉक्स में बनाने के लिए नहीं बोला गया है। आप खाली अपना जो एप्लीकेशन फॉर जॉब का सीवी है उसको बॉक्स में बनाएंगे। दूसरा आप किसको बॉक्स में बनाएंगे, आप नोटिस को बॉक्स में बनाएंगे। और तीसरा आप अगर लेटर को कार्ड में बनाएंगे तो बॉक्स में बनाएंगे, अदरवाइज नहीं। बस खत्म हो गया बेटा ये। हाँ, अनन नाम है, ठीक है। और वही उनको मोटिवेट करता है कि किस तरीके से आप सोशल डिस्क्रिमिनेशन से बाहर निकलो। आप बताओ कोई क्वेश्चन अगर आप लोग को पूछना हो, कोई स्ट्रैटेजी पूछनी हो, कुछ पूछो फटाफट। अगर आप लोगों का कोई थॉट है, कुछ दिमाग में कोई क्वेश्चंस हैं तो पूछ लो। मैं यहाँ पर आप पे, पे आप लोग को दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगी, फिर मैं आप लोगों की क्लास छोड़ दूंगी साढ़े सात बजे तक। किसी को कुछ पूछना है, अन्नन नाम है, अमन नाम नहीं है, ठीक है। कोई किसी तरह का कोई सजेशन चाहिए, किसी तरह की कोई हेल्प चाहिए, चिल करके पेपर देना, अच्छे से मस्त होकर के पेपर देना, पेपर आपका बहुत अच्छा होगा, टेंशन मत लेना। इनविटेशन फॉर्मल, इनविटेशन फॉर्मल आपके दो तरीके से लिखे जाते हैं, कार्ड में लिखा जाता है और एक लेटर में लिखा जाता है। तो अगर वीआईपी को लिख रहे होगे, किसी स्पेशल गेस्ट को लिख रहे होगे तो लेटर में लिखोगे, और अगर कार्ड में जाओगे तो आपका जो कार्ड में आएगा वो पूरा का पूरा बॉक्स में जाएगा। कौन सी लैंग्वेज बता दूं? इनविटेशन खाली कार्ड वाला बॉक्स में रखना, बाकी के लिए नहीं बोला गया। रीडिंग सेक्शन में आप मेरी अगर सलाह मानोगे तो रीडिंग सेक्शन में मैं आप लोगों को यही बोलूंगी कि आप पहले क्या अटेम्प्ट करो, सबसे पहले आप पहले रीडिंग सेक्शन को ही अटेम्प्ट करो और पैराग्राफ्स को पहले पढ़ना, फिर क्वेश्चंस पे जाना, है ना। और अगर आपको क्वेश्चंस पढ़ने की पहले आदत है तो कीवर्ड्स निकाल लेना, वो कीवर्ड्स को जाकर के आप पैराग्राफ में सर्च कर लेना। नहीं वो आप अपने एडमिट कार्ड पे देख लो बेटा, ब्लैक पेन जहां तक इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब देखो क्वेश्चन यहाँ पे पहला इंपॉर्टेंट है, how does Charlie the narrator describe the third level at Grand Central Station. Third level को कैसे डिस्क्राइब किया था? वो सेकंड लेवल से छोटी थी, है ना, ट्रेन के कंपार्टमेंट्स कम थे, है ना, इंफॉर्मेशन बूथ वुड का बना हुआ था। तो ये सारी चीजें आप लोगों ने मेंशन करनी है, ठीक। तो ये लाइंस मैं हाईलाइट कर देती हूँ। Fewer ticket windows, train grey train gates कम थे, इंफॉर्मेशन बूथ लकड़ी का बना हुआ था, और ओपन गैस फ्लेम्स लाइट्स थी, लाइट नहीं होती थी, गैस फ्लेम्स लाइट थी, और ब्रास पिटून भी थे जिसे आप थूकदान बोलते हो, है ना, और सब कोई नाइनटीन सेंचुरी वाले कपड़ों में था। सो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा देखिए, <clears throat> how does the hundred tiger take its final revenge upon the tiger king. Hundred tiger को आप बताएंगे कि सोमा टाइगर क्या था, वो एक लकड़ी का बना हुआ टाइगर था जो राजा ने अपने बेटे के थर्ड बर्थडे पर खरीदा था, और उससे निकला हुआ एक छोटा सा जो स्पिंस्टर था वो राजा के हाथ में चुभ गया था और उसने एक ब्लिस्टर क्रिएट कर दिया था जिसका इन्फेक्शन पूरी बॉडी में राजा के फैल गया था। सो आप ये पूरा लिखेंगे। हंड्रेड टाइगर ने रिवेंज कैसे लिया? It had.